हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवराज सिंह। स्वागत है आपका मेरे चैनल History with Singh में। दोस्तों, आशा है आप लोग अच्छे से होंगे और बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो भाई, आज जो आप पढ़ने वाले हैं वो अध्याय छः, विषय छः, क्लास आपका ट्वेल्थ है, कक्षा बारह किया इतिहास आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और इस अध्याय का नाम है आपका, देखिए, भक्ति सूफी परंपराएं, ठीक है। इसमें आप जो है धार्मिक विश्वासों में बदलाव और श्रद्धा ग्रंथ, इसको आप देखने वाले हैं। और जो समय आप जो अध्ययन करेंगे आज के वीडियो में, वो समय रहेगा लगभग आठवीं से अट्ठारहवीं सदी तक का जो समय है, उसमें जो है ये चीज़ें आप अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो इसके पहले आप अगर अभी नए आए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, और भी यदि अदर चैनल पे जैसे इंस्टा पे या फेसबुक पे आप अगर देख रहे हैं तो फेसबुक पे ये आप यूट्यूब पे आ जाइए और सर्च करने के लिए यहाँ पे हिस्ट्री के आगे जो सर्च ऑप्शन है एट द रेट लगाइएगा, History with Singh लिखिएगा, स्पेस नहीं देना है, ठीक है। At the rate history with Singh आप लगा करके यूट्यूब पे सर्च करके और जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ आपको? क्योंकि यूट्यूब पे मैं ज़्यादा सक्रिय हूँ, बहुत ज़्यादा कंटेंट मैं यूट्यूब पे ही डालता हूँ, है ना, इसलिए आप जो है नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए भाई। आइए अब आपको अध्याय स्टार्ट करते हैं। और हाँ, इसके पहले मैं आपको पूरा क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक का जो है कंप्लीट करा दिया है। ट्वेल्थ में आप देखिए पूरा एक अध्याय से लेके पाँच तक कंप्लीट करा चुका हूँ और आज आपका छठवां कंप्लीट करा रहा हूँ, ठीक है। तो आइए देखिए आप जो है अध्याय चार में हमने पढ़ा, स्टार्टिंग आप देखिए लिखा हुआ है, अध्याय चार में हमने पढ़ा कि प्रथम सहस्त्राब्दी के मध्य तक, ठीक है, आते आते भारतीय उपमहाद्वीप का परिवेश धार्मिक इमारतों, स्तूप, विहार और मंदिरों में चिन्हित हो गया। ध्यान दीजिए क्या कर रहे हैं, अध्याय चार में हमने पढ़ा कि प्रथम सहस्त्राब्दी के मध्य तक, है ना, आते आते भारतीय उपमहाद्वीप का प्रवेश धार्मिक इमारतों, स्तूप, विहार और मंदिरों में चिन्हित किया गया। स्तूप आपने देखा, पीछे अध्याय में आपने समझा कि स्तूप कैसे बनाया जाता था, कहाँ बनता था, जैसे जो गौतम बुद्ध के स्थान थे या जो इस तरह के जो गुरु थे उनका स्थान, जैसे गौतम बुद्ध का आप देख लीजिए, जैसे उन्होंने जहाँ पे जन्म लिया है लुम्बिनी, हम लोग वहाँ पे गए हैं, नेपाल में है लुम्बिनी में, जहाँ जन्म स्थान है वहाँ पे भी स्तूप बना हुआ है, है ना। वो स्थान जहाँ पे पैदा हुए थे वो भी स्थान हम लोगों ने देखा था। वीडियो फ़ोटो लेना अलाउ नहीं था, इसलिए जो है हम लोग नहीं ले पाए, नहीं तो भाई आपको भी दिखाते। तो जैसे लुम्बिनी हुआ, और जहाँ ज्ञान की प्राप्ति हुई है बिहार में आप देखेंगे, आप सारनाथ आ जाइए, यहाँ भी जहाँ पे उनके साथ जो तप कर रहे थे, जब उनसे मिलते हैं जो स्थान पे, है ना। गौतम बुद्ध पे पूरी स्टोरी मैंने बना आपको बताया है, आप अगर नहीं दिखे तो देख लीजिएगा, यूट्यूब पे मैंने बनाया है, अपलोड भी है, है ना। तो अब जहाँ सारनाथ में आप देखिए स्तूप बना है, तो जहाँ जहाँ अब जैसे, और उस स्तूप के अंदर होता क्या है, उस स्तूप के अंदर जैसे भाई आ, उनके जो गौतम बुद्ध के हैं, जैसे अशोक ने आप देखिए कि आ, उसको उनके अंग को कई स्तूपों में वहाँ पे जो अंग को उनके जो शारीरिक भोग की वस्तुएं थी। अच्छा, स्तूप के आपको जानते हैं कि जैसे जो स्तूप बनते हैं, गौतम बुद्ध का जो मतलब शरीर का कोई पार्ट है, या तो वो वहाँ पे रखा रहता है, है ना, और या तो आपका उनकी इस्तेमाल की गई चीज़ें जैसे जो भिक्षा पात्र है, कपड़ा है, है ना, वो चीज़ वहाँ पे स्तूप जहाँ पे बनता है, है ना, तो वहाँ पे वो रहता है, मतलब उसको रख करके पूरा जो है ऊपर स्तूप बनाते हैं। जैसे पहले आप मतलब स्तूप का अर्थ क्या है, जैसे मट्टी का थूहा है ना, जैसे मट्टी को ऊपर से पहले पहले क्या होता था शुरुआत में ऐसा तो पूरा करते नहीं थे, तो मट्टी का बना देते थे। फिर धीरे धीरे जैसे कुछ आगे के शासक आए, वो अपना जो है उसको पक्का किए, अच्छी तरीके से उसका निर्माण किए, उसका डिजाइन किए, रेलिंग बनाए, है ना। ये पीछे के आपने वीडियो देखा है तो आप पूरा आपको मैंने बता दिया था कि स्तूप क्या होता है, क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे सांची स्तूप आपने देखा है ना, पूरा डिटेल में आप गए, रेलिंग इत्यादि, तो ये चीज़ हो गया। तो स्तूप बिहार आप जो है जैसे जहाँ पे वर्षावास में जो ये बौद्ध भिक्षु होते थे, निवास करते थे, है ना, तो बिहार आदि जो है वहाँ पूजा पाठ करते थे, वो बिहार है। मंदिर तो आप जानते ही हैं, भगवान के मंदिर, है ना, तो चिन्हित किया गया। और हाँ ध्यान दीजिए, कोई भी कंफ्यूजन है तो भाई पूछ लीजिएगा, है ना। अगर कुछ भी आपको लगता है कि भाई मुझे पता नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स खाली है, पूछ लीजिएगा, है ना। इससे मुझे भी डाउट नहीं रहेगा कि भाई मैं जो समझाया आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कोई आ, मतलब क्लियर मैं भी रहूं। और आपको कोई कन्फ्यूजन है कोई चीज़ के लिए तो तुरंत कमेंट करिएगा, है ना, तो जिससे मैं भी आश्वस्त रहूं भाई कि आपको सारी चीज़ें अच्छी समझ में आ रही है। ठीक, आगे देखें, यदि यह इमारतें किसी विशेष धार्मिक विश्वासों और आचरणों का प्रतीक है, वही अन्य धार्मिक विश्वासों का पुनर्निर्माण हम साहित्यिक परंपरा जैसे पुराणों के आधार पर भी कर सकते हैं। ठीक? और जिनका वर्तमान स्वरूप लगभग उसी समय बनना आरंभ हो गया था। इसके अलावा ऐसे धार्मिक विश्वास भी हैं जो साहित्यिक और दृष्टिक दोनों ही दस्तावेजों में अत्यंत धूमिल हैं। इस काल के नूतन साहित्य स्रोतों में संत कवियों की रचनाएँ हैं, जिनमें उन्होंने जनसाधारण की क्षेत्रीय भाषाओं में मौखिक रूप से अपने को व्यक्त किया था। यह रचनाएँ जो अधिकतर संगीतबद्ध हैं, संतों के अनु अनुयायियों द्वारा उनकी उनकी मृत्यु के उपरांत संकलित की गई हैं। जैसे आप गौतम बुद्ध को देखिए, जो उन्होंने उपदेश दिया था अपने शिष्यों को, तो उनकी जिंदा रहते हुए नहीं लिखी गई हैं, है ना। उसके बाद, उनकी मृत्यु के बाद सारी चीज़ें उनके शिष्यों ने आगे चल के उसको लिखा है, है ना। ये परंपराएँ प्रवाहमान थी। अनुयायियों की कई पीढ़ियों ने मूल संदेश का न केवल विस्तार किया, अपितु उन विचारों को जो भिन्न राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक संदर्भ में संदिग्ध व अनावश्यक लगे, उन्हें या तो परिवर्तित कर दिया अथवा त्याग दिया। इन स्रोतों का मूल्यांकन इतिहासकारों के लिए एक चुनौती है। इतिहासकार इन संत कवियों कवियों के अनुयायियों जो उनके संप्रदाय से थे द्वारा लिखी गई उनकी जीवनियों का भी इस्तेमाल करते हैं। हालाँकि जीवनियाँ अक्षरशः सत्य नहीं हैं, तथापि इन इनसे यह ज्ञात होता है कि अनुयायी इन पथ प्रदर्शक स्त्री पुरुषों के जीवन को किस तरह से देखते थे, है ना। जैसा कि हम देखेंगे कि ये स्रोत एक क्रियात्मक और विविध दृश्य योजना को समझने की अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। आइए अब हम इसके मूल तत्वों को बारीकी से देखते हैं। ये देखिए, यहाँ पे चित्र नंबर 6.1 आप देख रहे हैं। मणिकवचक्कार की बारहवीं शताब्दी की कांस्य मूर्ति है। ये शिव के अनुयायी थे और तमिल में भक्ति गान की रचना करते थे। ठीक, यहाँ पे आप मूर्ति देख लीजिए। ठीक, अब देखिए, आ जाइए, पहला पॉइंट हमें दिख रहा है, धार्मिक विश्वासों और आचरणों की गंगा जमुनी बनावट। क्या पॉइंट है? धार्मिक विश्वासों और आचरणों की गंगा जमुनी बनावट। ठीक, संभवतः इस काल की सबसे प्रभावी विशिष्टता यह है कि साहित्य और मूर्ति कला दोनों में ही अनेक तरह के देवी देवता अधिकाधिक दृष्टिगत होते हैं। ठीक, एक स्तर पर यह तथ्य इस बात का घोतक है कि विष्णु, शिव और देवी जिन्हें अनेक रूपों में व्यक्त किया गया था, उनकी आराधना की परिपाटी न केवल चलती रही अपितु और अधिक विस्तृत हुए, है ना। आगे देखें, पूजा प्रणालियों का समन्वय। चलिए आइए इसे देखें। वे इतिहासकार जो इस विकास को समझने का प्रयास करते हैं, उनका सुझाव है कि यहाँ कम से कम दो प्रक्रियाएँ कार्यरत थी, है ना। एक प्रक्रिया ब्राह्मणीय विचारधारा के प्रचार की थी। इसका प्रसार पौराणिक ग्रंथों की रचना, संकलन, परिरक्षण द्वारा हुआ, है ना। ये ग्रंथ सरल संस्कृत छंदों में थे जो वैदिक विद्या से विहीन स्त्रियों और शूद्रों द्वारा ही ग्राह्य थी। इसी काल की एक अन्य प्रक्रिया भी स्त्री, शूद्रों, अन्य सामाजिक वर्गों की आस्थाओं और आचरणों को ब्राह्मणों द्वारा स्वीकृत किया जाना और उसे एक नया रूप प्रदान करना। वस्तुतः समाजशास्त्रियों का यह मानना है कि समूचे उपमहाद्वीप में अनेक धार्मिक विचारधाराएँ और पद्धतियाँ महान संस्कृत पौराणिक परिपाटी तथा लघु परंपरा के बीच हुए अविरल संवाद का परिणाम है। ठीक, इस प्रक्रिया का सबसे विशिष्ट उदाहरण पूरी उड़ीसा में मिलता है, जहाँ मुख्य देवता को बारहवीं शताब्दी तक आते आते जगन्नाथ, शाब्दिक अर्थ में संपूर्ण विश्व का स्वामी, ठीक है, जगन्नाथ, जगन्नाथ का अर्थ क्या है? जगन्नाथ शब्द आप सुनते हैं, भगवान का नाम है, तो इसका अर्थ है शाब्दिक अर्थ में संपूर्ण विश्व के स्वामी को जगन्नाथ कहते हैं। विष्णु के एक स्वरूप के रूप में प्रस्तुत किया गया।
यहाँ पे चित्र भी बना है, आप देखिए, ये चित्र आप देखें, यह आकृति दाहिने से, ये जो आप देख रहे हैं दाहिने, ये है जगन्नाथ जी की है, जगन्नाथ जी की मूर्ति ये आप देख रहे हैं, जो अपनी बहन सुभद्रा, सुभद्रा देखिए मध्य में है और भाई बलराम बाएं हैं। ये देखिए भाई बलराम जो है बाएं हैं। महाभारत में भी आपने देखा होगा सुभद्रा के बारे में, उनकी जो बहन थी उनकी स्टोरी होती है, जो अर्जुन से शादी होती है सुभद्रा की, है ना, जिसके बेटे अभिमन्यु होते हैं, ये सुभद्रा के ही बेटे थे ना अभिमन्यु। तो और ये भगवान कृष्ण की मूर्ति है, आप देख रहे हैं। जगन्नाथ भी नाम, भगवान के तो कई नाम होते हैं, उनमें से एक नाम, एक नाम जगन्नाथ भी है भगवान कृष्ण का, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर आप देखिए महान और लघु परंपराएं, इस पॉइंट को आप देखिए, महान और लघु जैसे शब्द बीसवीं शताब्दी के समाजशास्त्री रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा एक कृषक समाज के सांस्कृतिक आचरणों का वर्णन करने के लिए मुद्रित किया गया। इस समाजशास्त्री ने देखा कि किसान उन कर्मकांडों और पद्धतियों का अनुसरण करते थे जिनका समाज के प्रभुत्वशाली वर्ग जैसे पुरोहित और राजा द्वारा पालन किया जाता था। इन कर्मकांडों को रेडफील्ड ने महान परंपरा की संज्ञा दी। साथ ही कृषक समुदाय अन्य लोकाचारों का भी पालन करते थे जो इस महान परिपाटी से सर्वथा भिन्न थे। उसने इसे लघु परंपरा के नाम से अभिहित किया। ठीक है, रेडफील्ड ने यह भी देखा कि महान और लघु दोनों ही परंपराओं के समय साथ हुए पारस्परिक आदान प्रदान के कारण परिवर्तन हुए। हालांकि विद्वान इन प्रक्रियाओं और वर्गीकरण के महत्व से इनकार नहीं करते, तथापि वे इन शब्दों में जो पदसोपानात्मक स्वर उभर कर आता है उसकी अवमानना करते हैं। इसे लक्षित करने का एक तरीका है इन शब्दों को उद्धरण चिन्ह के साथ प्रस्तुत करना, जैसे लघु और महान। ठीक है, अब आ जाइए अब यहाँ पे आप देखिए, इस उदाहरण से स्थानीय देवता को, जिनकी प्रतिमा को पहले और आज भी लकड़ी से स्थानीय जनजाति के विशेषज्ञों द्वारा गढ़ा जाता है, है ना, और विष्णु के रूप में प्रस्तुत किया गया है। विष्णु का यह रूप देश के अन्य भागों में मिलने वाले स्वरूपों में सर्वथा भिन्न है। समन्वय के ऐसे उदाहरण देवी संप्रदाय में भी मिलते हैं। देवी की उपासना अधिकतर सिंदूर से पोते गए पत्थर के रूप में ही की जाती थी। ठीक, इन स्थानीय देवियों को पौराणिक परंपरा के भीतर मुख्य देवताओं की पत्नी के रूप में मान्यता दी गई। कभी वह लक्ष्मी के रूप में विष्णु की पत्नी बनी और कभी शिव की पत्नी पार्वती के रूप में सामने आई। ठीक, आगे देखें, भेद और संघर्ष। अगला पॉइंट आप देख रहे हैं। अधिकांशतः देवी की आराधना पद्धति को तांत्रिक नाम से जाना जाता है। तांत्रिक पूजा पद्धति उपमहाद्वीप के कई भागों में प्रचलित थी। इसके अंतर्गत स्त्री और पुरुष दोनों ही शामिल हो सकते थे। इसके अतिरिक्त कर्मकांडीय संदर्भ में वर्ग और वर्ण के भेद की अवहेलना की जाती थी। इस पद्धति के विचारों ने शैव और बौद्ध दर्शन को भी प्रभावित किया। खास तौर से उपमहाद्वीप के पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी भागों में। आगामी सहस्त्राब्दी में इन समस्त विश्वासों, आचारों का वर्गीकरण हिंदू के रूप में हुआ। यदि हम वैदिक और पौराणिक परंपरा के बीच तुलना करें तो यह विषमता और अधिक स्पष्ट रूप से उभर कर आती है। ठीक, वैदिक देवकुल के अग्नि, इंद्र, सोम जैसे देवता पूरी तरह गौण हो गए। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, वैदिक काल में जो वैदिक काल में अग्नि, इंद्र, सोम ये प्रमुख देवता थे, है ना। तो अब आगे चल के आप देखते हैं कि ये देवता गौण हो जाते हैं और विष्णु, शिव ये जो है ये आप देखते हैं कि प्रथम स्थान पे आ जाती हैं, है ना। ये आपने वैदिक काल मैंने आपको बताया है, आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। स्टार्टिंग से मैंने सिंधु सभ्यता से आपको पूरा अभी आधुनिक इतिहास तक लेकर आपको कंप्लीट पढ़ाया है। अगर आपने कोई वीडियो अभी नए हैं तो पूरा एक तरफ से एक तरफ देख डालिए, सारी समस्या इतिहास की आपकी ख़त्म हो जाएगी, पूरा इतिहास आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। और साहित्य व मूर्तिकला दोनों में ही उनका निरूपण नहीं दिखता है ना। हालांकि वैदिक मंत्रों में विष्णु, शिव, देवी की झलक मिलती है। इसकी तुलना इसके विशद पौराणिक मिथकों से कदापि नहीं की जा सकती। किंतु इन असंगतियों के बावजूद वेदों को प्रमाणिक माना जाता रहा। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं कि कभी संघर्ष की स्थिति भी उत्पन्न हो जाती थी। वैदिक परिपाटी के प्रशंसक उन सभी आचारों की निंदा करते थे। ईश्वर की उपासना के लिए मंत्रों के उच्चारण के साथ यज्ञों के संपादन से परे थे। इसके विपरीत वे लोग वे लोग थे जो तांत्रिक आराधना में लगे थे और वैदिक सत्ता की अवहेलना करते थे। इसके अलावा भक्त अपने इष्ट देव विष्णु या शिव को भी कई बार सर्वोच्च प्रक्षेति प्रक्षेपित करते थे। ठीक, अन्य परंपराओं जैसे बौद्ध अथवा जैन धर्म में से भी संबंध अक्सर तनावपूर्ण हो जाते थे, यद्यपि स्पष्ट द्वंद्व कम दिखाई पड़ती थी। यहाँ पे एक चित्र भी आप देख रहे हैं, इस चित्र के बारे में समझ लीजिए, फिर आगे चलें। देखिए बौद्ध देवी, ये आप जो मूर्ति दिख रही है आपको, बौद्ध देवी मारीची की मूर्ति लगभग दसवीं शताब्दी बिहार की है। यह विभिन्न धार्मिक विश्वासों और क्रियाकलापों के एकीकरण की प्रक्रिया का उदाहरण प्रस्तुत करती है। ये मूर्ति को आप ध्यान से देखें। ठीक, अब आइए आगे। भक्ति परंपरा को अपने इसी संदर्भ में रखकर देखना होगा। हम जिस काल विशेष पर गौर कर सक कर रहे हैं उससे पूर्व लगभग एक हजार वर्ष पुरानी भक्त भक्तिपूर्ण उपासना की परिपाटी रही है।
इस समय भक्ति प्रदर्शन में मंदिरों में इष्ट देव की आराधना से लेकर उपासकों का प्रेम भाव में तल्लीन हो जाना दिखाई पड़ता है। भक्ति रचनाओं का उच्चारण अथवा गाया जाना इस उपासना पद्धति के अंश थे। वैष्णव और शैव संप्रदाय पर जो पर तो यह कथन विशेष रूप से लागू होता है। ठीक, आगे देखें, दूसरा पॉइंट हमें है उपासना की कविताएँ, प्रारंभिक भक्ति परंपरा। इसे आप लोग देखें, आराधना के तरीकों के क्रमिक विकास के दौरान बहुत बार संत कवि ऐसे नेता के रूप में उभरे जिनके आसपास भक्तजनों के एक पूरे समुदाय का गठन हो गया, है ना। ध्यान दीजिए, आराधना के तरीकों के क्रमिक विकास के दौरान बहुत बार संत कवि ऐसे नेता के रूप में उभरे जिनके पास भक्तजनों के एक पूरे समुदाय का गठन हो गया, है ना। यद्यपि बहुत सी भक्ति परंपराओं में ब्राह्मण, देवताओं, भक्तजन के बीच महत्वपूर्ण बिचौलिए बने रहे, तथापि इन परंपराओं ने स्त्रियों और निम्न वर्णों को भी स्वीकृत व स्थान दिया। ठीक है, भक्ति परंपरा की एक और विशेषता इसकी विविधता है। दूसरे स्तर पर धर्म के इतिहासकार भक्ति परंपरा को दो मुख्य वर्गों में बांटते हैं, सगुण विशेषण सहित और निर्गुण विशेषण विहीन। प्रथम वर्ग में शिव, विष्णु तथा उसके अवतार व देवियों की आराधना आती है, जिनकी मूर्त रूप में अवधारणा हुई। निर्गुण भक्ति परंपरा में अमूर्त निराकार ईश्वर की उपासना की जाती थी। ठीक, आगे आइए, अगला पॉइंट हमें दिख रहा है तमिलनाडु के अलवार और नयनार संत। अभी अलवार और नयनार संत कौन है, आइए इसे आप समझिए। प्रारंभिक भक्ति आंदोलन ये कब है, हुआ है, इसका समय क्या रहा है, तो ये देखिए लगभग छठी शताब्दी में ये प्रारंभिक भक्ति आंदोलन है। अलवारों, है ना, तो अलवार, अलवार किसे कहते हैं? अलवार जो भक्त थे, जो गुरु थे, वो कौन थे? अलवार कौन कहे जाते थे? जो विष्णु की के भक्ति में तन्मय थे, जो विष्णु को मानने वाले थे, विष्णु की भक्ति में लीन रहने वालों को अलवार, है ना, अलवार कहा जाता है था। ठीक है, और देखिए नयनारों, जो शिव के भक्त थे, शिव की आराधना करते थे, उन्हें नयनार कहा जाता था। तो प्रारंभिक भक्ति आंदोलन अलवारों और नयनारों के नेतृत्व में हुआ है। ठीक, वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण करते हुए तमिल में अपने इष्ट की स्तुति में भजन गाते थे। ठीक है, अपनी यात्राओं के दौरान अलवार और नैनार संतों ने कुछ पावन स्थलों को अपने इष्ट का निवास स्थल घोषित किया। इन्हीं स्थलों पर बाद में विशाल मंदिरों का निर्माण हुआ। ध्यान दीजिए, अपनी यात्राओं के दौरान जो अलवार और नैनार संत थे, है ना, जो अपने भक्तों को उपदेश देते थे, ने कुछ पावन स्थलों को अपने इष्ट का निवास स्थल घोषित किया। ठीक, इन्हीं स्थलों पर बाद में विशाल मंदिरों का निर्माण हुआ। ठीक, तब आप समझ रहे हैं ना, जैसे अभी मैंने आपको गौतम बुद्ध के बारे में बताया कि जहाँ वो जन्म लिए, जहाँ वो उपदेश दिए, जहाँ उनकी मृत्यु हुई है, है ना, जहाँ उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ है, उस स्तूप बना था। उसी तरह देखिए ये संत लोग ने बताया, तो इन संत लोगों ने बताया कि जहाँ पे भाई ये जैसे उनके जो इष्ट हैं, जैसे आप मान लीजिए अलवार हैं, तो भगवान विष्णु का जहाँ पे जन्म हुआ है या शिव का जो स्थल रहा है, तो वहाँ पे आप देखिए कि निवास स्थल घोषित जो है, इष्ट देव का निवास स्थल घोषित किए हैं। इन्हीं स्थलों पर बाद में विशाल मंदिरों का निर्माण हुआ और वे तीर्थ स्थल माने गए। आज भी आप देखते हैं, है ना। अब संत कवियों के भजनों को इन मंदिरों में अनुष्ठानों के समय गाया जाता था, है ना, और साथ ही इन संतों की प्रतिमा की भी पूजा की जाती थी। अब आ जाइए, यहाँ पे लिखा है चतुर्वेदी। चतुर्वेदी क्या है? चारों वेदे, वेदों के ज्ञाता ब्राह्मण। जो चारों वेदों जिनको याद है, जिन जो चारों वेदों के बारे में जो ब्राह्मण जानते हैं, उन्हें चतुर्वेदी कहा जाता है। जैसे कि दोस्तों आप देखते हैं आज भी जो ब्राह्मण परिवार के हैं, द्विवेदी, त्रिवेदी, चतुर्वेदी, ऐसे नाम जो है हमें देखने को मिलते हैं, है ना। तो यहाँ पे देखिए, मैं एक ब्राह्मण का नाम सुना था, उनके नाम के पीछे चतुर्वेदी लिखा था, है ना, और यहाँ पे भी है। तो मुझे लगता है जहाँ तक है कि जो दो वेदों के जानकार हैं वो द्विवेदी हैं, जो त्रि, त्रिवेदी हैं वो तीन वेदों के जानकार हैं। चतुर्वेदी यहाँ पे आप देख ही रहे हैं कि किताब में भी लिखा है, चारों वेदों के ज्ञाता ब्राह्मण को जो है चतुर्वेदी टाइटल लगता था, जो कि आज तक चला आ रहा है, है ना। तो जहाँ लगता है यही है।
बाकी यदि आप लोग में से कोई ब्राह्मण हैं या देखने वाले हैं तो अगर आप इसके बारे में और अच्छे से डीप में जानते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जिससे कि और भी जो दर्शक हैं, जो देखने वाले हैं, उनको जानकारी और अच्छी हो जाए, है ना। और देखिए यहाँ पे लिखा है चतुर्वेदी और अस्पृश्य, ये क्या है, आइए इसे देखिए। यह उद्धरण, तो देखिए यह उद्धरण तोंडरा डिप्पोडी नामक एक ब्राह्मण अलवार के काव्य से लिया गया है, है ना। क्या है भाई, चतुर्वेदी जो अजनबी हैं और तुम्हारी सेवा के प्रति निष्ठा नहीं रखती। क्या करें हैं, चतुर्वेदी जो अजनबी हैं और तुम्हारी सेवा के प्रति निष्ठा नहीं रखते, ठीक है, उनसे भी ज़्यादा आप हे विष्णु उन दासों को पसंद करते हैं जो आपके चरणों से प्रेम रखते हैं, है ना, चाहे वे वर्ण व्यवस्था के परे हों। ठीक, आ जाइए अब यहाँ पे जाति के प्रति दृष्टिकोण, आइए इसे आप समझें। कुछ इतिहासकारों का यह मानना है कि अलवार और नयनार संतों ने जाति प्रथा व ब्राह्मणों की प्रभुता के विरोध में आवाज उठाई। कुछ हद तक यह बात सत्य प्रतीत होती है, क्योंकि भक्ति संत विविध समुदायों से थे, जैसे ब्राह्मण, शिल्पकार, किसान और कुछ तो उन जातियों से आए थे जिन्हें अस्पृश्य माना जाता था। ठीक, अलवार और नयनार संतों की रचनाओं को वेद जितना महत्वपूर्ण बताकर इस परंपरा को सम्मानित किया गया है। उदाहरण स्वरूप अलवार संतों ने एक मुख्य काव्य संकलन नल या नल ईरा दिव्य प्रबंधम का वर्णन तमिल वेद के रूप में किया जाता था। इस तरह इस ग्रंथ का महत्व संस्कृत के चारों वेदों जितना बताया गया हो ब्राह्मण द्वारा पोषित थे। ठीक है, तो इस तरह इस ग्रंथ का महत्व संस्कृत के चारों वेदों जितना बताया गया जो ब्राह्मणों द्वारा पोषित थे। स्त्री भक्त, अगला पॉइंट देखिए, संभवतः इस परंपरा की सबसे बड़ी विशेषता इसमें स्त्रियों की उपस्थिति थी। उदाहरणतः अंडाल नामक अलवार स्त्री के भक्ति गीत व्यापक स्तर पर गाए जाते थे और आज भी गाए जाते हैं। अंडाल स्वयं को विष्णु की प्रेयसी मानकर अपनी प्रेम भावना को छंदों में व्यक्त करती थी। एक और स्त्री शिव भक्त करई काल अमैयार ने अपने उद्देश्य प्राप्ति हेतु घोर तपस्या का मार्ग अपनाया। नयनार परंपरा में उसकी रचनाओं को सुरक्षित किया गया। हालाँकि इन स्त्रियों ने अपने सामाजिक कर्तव्यों का परित्याग किया, वह किसी वैकल्पिक व्यवस्था अथवा पिछड़ी समुदाय की सदस्यता नहीं बनी। इन स्त्रियों की जीवन पद्धति और उनकी रचनाओं ने पितृसत्तात्मक आदर्शों को चुनौती दी। ठीक, अगला यहाँ पे आप देखें शास्त्र या भक्ति, इसके बारे में आप समझें। यह छंद अप्पार नामक नयनार संत की रचना है। हे धूर्तजन, जो तुम शास्त्र को उद्धत करते हो, तुम्हारा गोत्र और कुल भला किस काम का। तुम केवल मार पेरू के स्वामी शिव शिव जो तमिलनाडु के तंजावुर जिले के माप मारपेरू में बसते हैं, को अपना एकमात्र आश्रयदाता मानकर नतमस्तक हो। अगला दोस्तों आप देखो भक्ति साहित्य का संकलन, इसे आप पढ़ें। दसवीं शताब्दी तक आते आते बारह अलवारों की रचनाओं का एक संकलन कर लिया गया। कब तक? दसवीं शताब्दी तक आते आते, ठीक। जो नल ईरा दिव्य प्रबंधम चार हजार पावन रचनाएं के नाम से जाना जाता है। दसवीं शताब्दी में ही अप्पार सबम सबंदर की सुंदरार की कविताएं तवरम नामक संकलन में रखी गई, ठीक है, जिनमें कविताओं का संगीत के आधार पर वर्गीकरण हुआ। ठीक, आ जाइए अब यहाँ पे अगला पॉइंट हमें पढ़ने को मिल रहा है, एक राक्षसी। आइए इसे देखिए भाई, एक राक्षसी का क्या मामला है। यह उद्धरण कराई कराई काल अमैयार की कविता से लिया गया है। यहाँ वे स्वयं का वर्णन कर रही है।
राक्षसी फूली हुई नाड़ियों वाली, बाहर निकली आँखें, सफ़ेद दांत, भीतर धसा उदर, है ना? ये मूर्ति भी आप देख सकते हैं। लाल और लाल केश और आगे निकले दांत, लंबी पिंडली की नली और टखनों तक फैली हुई है। ठीक, वन में विचरते समय चीखना और क्रंदन एवं अलंकटू का वन है, जो हमारे पिता शिव का घर है, वह नृत्य करते हैं, उनके जटाजूट आठों ओर बिखर जाते हैं, उनके अंग शांत हैं। ठीक, ये आप चित्र देख रहे हैं। कराइकल अमैयार की बारहवीं शताब्दी में निर्मित कांस्य मूर्ति ये आपके सामने है। अगला आप पॉइंट देखिए, राज्य के साथ संबंध। इसे आप देखें, अध्याय दो में हमने पढ़ा कि तमिल क्षेत्र में पन प्रथम सहस्त्राब्दी ईस्वी के आरंभ से कई महत्वपूर्ण सरदारियां थी। इसी सहस्त्राब्दी के उत्तरार्ध से में राज्य का उद्भव विकास हुआ, जिसमें पल्लव और पांड्य राज्य छठी से नौवीं शताब्दी ईस्वी शामिल थे। हालाँकि बौद्ध और जैन धर्म इस क्षेत्र में कई शताब्दियों से मौजूद थे, ठीक, और उन्हें व्यापारी व शिल्पी वर्ग का प्रश्रय शामिल था। इन धर्मों को राजकीय संरक्षण और अनुदान यदा कदा ही शामिल होता था। एक रोचक बात यह है कि तमिल भक्ति रचनाओं की एक मुख्य विषय वस्तु बौद्ध और जैन धर्म के प्रति उनका विरोध है। विरोध का स्वर नयनार संतों की रचनाओं में विशेष रूप से उभर कर आता है। इतिहासकारों ने विरोध की व्याख्या करते हुए सुझाव दिया है कि परस्पर विरोधी धार्मिक समुदायों में राजकीय अनुदान को लेकर प्रतिस्पर्धा थी। यह स्पष्ट है कि शक्तिशाली चोल नवीं से तेरहवीं शताब्दी जो है सम्राटों ने ब्राह्मणी और भक्ति परंपरा को समर्थन दिया तथा विष्णु और शिव के मंदिरों के निर्माण के लिए भूमि अनुदान दिए, है ना। आगे देखें, चिदम्बरम, तंजावुर और गंग गंगईकोंड चोल चोलपुरम के विशाल शिव मंदिर चोल सम्राटों की मदद से ही निर्मित हुए। ठीक है, इसी काल में कांस्य में ढाली गई शिव की प्रतिमाओं का भी निर्माण हुआ। स्पष्ट है, नयनार संतों का दर्शन शिल्पकारों के लिए प्रेरणा बना। नटराज रूप में शिव का यहाँ पे आप देख रहे हैं फोटो बना हुआ है। ठीक है, मूर्ति बनी है। नयनार और अलवार संत वेल्लाल कृषकों द्वारा सम्मानित होते थे, है ना। नयनार और अलवार जो संत थे वेल्लाल कृषकों द्वारा सम्मानित होते थे। इसलिए आश्चर्य नहीं है कि शासकों ने भी इसका समर्थन पाने का प्रयास किया। उदाहरण उदाहरण, उदाहरणतः चोल सम्राटों ने दैवीय समर्थन पाने का दावा किया और अपनी सत्ता के प्रदर्शन के लिए सुंदर मंदिरों का निर्माण कराया, ठीक, जिनमें पत्थर और धातु से बनी मूर्तियां सुसज्जित थी। ठीक है, इस तरह इन लोकप्रिय संत कवियों की परिकल्पना को जो जन भाषाओं में गीत रचते व गाते थे, मूर्त रूप प्रदान किया। इन सम्राटों ने तमिल भाषा के शैव भजनों का गायन इन मंदिरों में प्रचलित किया। उन्होंने ऐसे भजनों का संकलन एक ग्रंथ तवरम के रूप में करने का भी जिम्मा उठाया। 945 ईस्वी के एक अभिलेख से पता चलता है कि चोल सम्राट परांतक प्रथम ने संत कवि अप्पार सबंदर और सुंदरार की धातु प्रतिमाएं एक शिव मंदिर में स्थापित कराई। इन मूर्ति को उत्सव में एक जुलूस में निकाला जाता था। ठीक, आगे देखें आप कर्नाटक की वीर शैव परंपरा। बारहवीं शताब्दी में कर्नाटक में एक नवीन आंदोलन उद्भव हुआ, जिसका नेतृत्व बासवन्ना 1106 से जो है अड़सठ नामक, माने समय क्या है बसवन्ना का, 1106 से ग्यारह सौ अड़सठ तक का समय है बसवन्ना का। तो वहाँ देखिए नेतृत्व बसवन्ना नामक एक ब्राह्मण ने किया है। बासवन्ना कलाचूरी राजा के दरबार में मंत्री थे। इनके अनुयायी वीर शैव शिव, शिव के वीर, है ना। वीर शैव का मतलब क्या है? शिव के वीर, है ना। वह लिंगायत, लिंग धारण करने वाले को क्या कहते हैं? लिंगायत, है ना, कहलाए। आज भी लिंगायत समुदाय का इस क्षेत्र में महत्व है। वे शिव की आराधना लिंग के रूप में करते हैं। इस समुदाय के पुरुष वाम स्कंध पर चांदी के एक पिटारे में एक लघु लिंग को धारण करते हैं, ठीक है, जिन्हें श्रद्धा की दृष्टि देखा जाता है। उनमें जंगम अर्थात या, या यावर भिक्षु शामिल हैं। लिंगा लिंगायतों का विश्वास है कि मृत्यु परांत भक्त शिव में लीन हो जाएंगे तथा इस संसार में पुनः नहीं लौटेंगे, है ना। धर्मशास्त्र में बताए गए श्राद्ध संस्कार का वे पालन नहीं करते और अपने मृतकों को विधि पूर्वक दफनाते हैं। लिंगायतों ने जाति की अवधारणा और कुछ समुदायों के दूषित होने की ब्राह्मणीय अवधारणा का विरोध किया। पुनर्जन्म के सिद्धांत पर भी उन्होंने प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया। इन सब कारणों से ब्राह्मणीय सामाजिक व्यवस्था में जिन समुदायों को गौण स्थान मिला, वे लिंगायतों के अनुयायी हो गए, है ना। धर्मशास्त्रों में जिन आचारों को स्वीकार किया गया था, जैसे वयस्क विवाह, विधवा विवाह, लिंगायतों ने उन्हें मान्यता प्रदान की। वीर शैव परंपरा की व्युत्पत्ति व्युत्पत्ति उन प्रवचनों से है जो कन्नड़ भाषा में उन स्त्री पुरुषों द्वारा रचे गए जो इस आंदोलन में शामिल हुए। ठीक, अनुष्ठान और यथार्थ संसार, ये यहाँ पे इस पॉइंट को आप देखें, यह बासवन्ना द्वारा रचित एक वचन है। ध्यान दें, जब वे एक पत्थर से बने सर्प को देखते हैं तो उस पर दूध चढ़ाते हैं। यह असली सांप आ जाए, यदि असली सांप आ जाए तो कहते हैं मारो मारो, है ना। देवता के उस सेवक को जो भोजन परसने पर खा सकता है, वे कहते हैं चले जाओ चले जाओ। किंतु ईश्वर की प्रतिमा को जो खा नहीं सकता, वे व्यंजन परोसते हैं। अब देखिए, अनुष्ठानों के प्रति बासवन्ना के रवैये की व्याख्या कीजिए। वे किस तरह श्रोता को इस अपनी बात समझाने का प्रयत्न कर रहे हैं। देख रहे हैं ना किस तरह जो है बासवन्ना ने अपनी बात जो है समझा रहे हैं, है ना। अच्छा, अब आ जाइए नए धार्मिक विकास। इसे आप देखिए, मध्यवर्ती जो है शताब्दियों में दो मुख्य विकास देखने में आए। एक ओर तो तमिल भक्तों, खास तौर से वैष्णव के विचारों को संस्कृत परंपरा में समाहित कर लिया गया, जिसका परिणाम सर्वाधिक प्रसिद्ध पुराणों में से एक भागवत पुराण की रचना थी। ठीक है, दूसरे तेरहवीं शताब्दी में भक्ति परंपरा का विकास महाराष्ट्र में हुआ है। अब आ जाइए अगला पॉइंट आप देखिए, उत्तरी भारत में धार्मिक उफान। ठीक, इसे आप समझें।
इसी काल में उत्तर भारत में विष्णु और शिव जैसे देवताओं की उपासना मंदिरों में की जाती थी, शासकों की सहायता से निर्मित किया जाता था। किंतु इतिहासकारों को अलवार और नयनार संतों की रचनाओं जैसे कोई ग्रंथ चौदहवीं शताब्दी तक उत्तरी भारत में प्राप्त नहीं हुआ। इस भिन्नता की क्या वजह हो सकती है? कुछ इतिहासकारों का मत है कि उत्तरी भारत में यह वह काल था जब अनेक राजपूत राज्यों का उद्भव हुआ। इन सभी राज्यों में ब्राह्मणों का महत्वपूर्ण स्थान था और वे ऐहिक और अनुष्ठानिक दोनों ही कार्य करते थे। उनकी इस प्रभु सत्ता को भी को सीधे चुनौती देने का प्रयास शायद ही किसी ने किया। इसी समय वे धार्मिक नेता जो रूढ़िवादी ब्राह्मणी सांचे के बाहर थे, उनके प्रभाव में विस्तार हो रहा था। ऐसे नेताओं के नाथ, जोगी, सिद्ध शामिल थे। उनमें बहुत से लोग शिल्पी समुदाय के थे, जिनमें जुलाहे शामिल थे, है ना। संयोजित दस्तकारी उत्पादन के विकास के साथ उनका महत्व बढ़ रहा था। नगरीय केंद्रों के विस्तार तथा मध्य और पश्चिमी एशिया के साथ व्यापार के प्रसार के साथ इन दस्तकारी की वस्तुओं की मांग बढ़ी। ठीक, अनेक नवीन धार्मिक नेताओं ने वेदों की सत्ता को चुनौती दी, है ना। अब चुनौती कौन दे रहा है? अनेक नवीन धार्मिक नेताओं ने वेदों की सत्ता को चुनौती दी है और अपने विचार आम लोगों की भाषा में सामने रखे। समय के साथ यह भाषा, भाषाएँ उन रूप में विकसित हुई जिस तरह आज भी प्रयोग में लाई जाती है। अपनी लोकप्रियता के बावजूद नवीन धार्मिक नेता विशिष्ट शासक वर्ग का प्रश्रय हासिल करने की स्थिति में नहीं थे। इस स्थिति में एक नवीन तत्व भारत में तुर्कों का आगमन था, जिसकी पराकाष्ठा दिल्ली सल्तनत, ठीक है, की स्थापना में हुई। दिल्ली सल्तनत का समय क्या है? तेरहवीं शताब्दी, है ना। और सल्तनत की स्थापना से राजपूत राज्यों का और उन, उनसे जुड़े ब्राह्मणों का पराभव हुआ, है ना। इन परिवर्तनों का प्रभाव संस्कृत और धर्म पर भी पड़ा। सूफियों का आगमन, ठीक है, इन परिवर्तनों का एक महत्वपूर्ण अंग था।
अब ये देखिए आप यहाँ पे एक चित्र आपको दिख रहा है, कुरान शरीफ की एक पृष्ठ है ना, का हिस्सा है ये। यह आठवीं अथवा नवीं शताब्दी की किसी पांडुलिपि से लिया गया है। ये आप देखिए चित्र को। अब आ जाइए आगे, अगला पॉइंट पाँच, दुसाले के नए ताने बाने इस्लामी परंपराएं। ठीक, इसे आप देखें, जिस तरह उपमहाद्वीप के विभिन्न क्षेत्र एक दूसरे से पृथक नहीं थे, उसी भांति समुद्र और पहाड़ों के परे के क्षेत्रों में भी संपर्क शताब-, शताब्दियों से बना रहा। प्रथम सहस्राब्दी ईस्वी में अरब व्यापारी समुद्र के रास्ते पश्चिमी भारत के बंदरगाहों तक आए। इसी समय मध्य एशिया के लोग देश के उत्तर पश्चिम प्रांतों में आकर बस गए। सातवीं शताब्दी में इस्लाम के उद्भव के बाद ये क्षेत्र उस संसार का हिस्सा बन गया जिसे अक्सर इस्लामी विश्व कहा जाता है। ठीक, अगला पॉइंट आप देखिए, शासकों और शासितों के धार्मिक विश्वास। इसे आप देखें, इन संपर्कों को समझने की एक धुरी यह है कि विशिष्ट शासक वर्ग के धर्म पर दृष्टि डाली जाए। 711 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम नाम के एक अरब सेनापति ने सिंध को विजित कर लिया, ठीक, और खलीफा के क्षेत्र में शामिल कर लिया। बाद में लगभग तेरहवीं शताब्दी ईस्वी तुर्क और अफगानों ने दिल्ली सल्तनत की नींव रखी। समय के साथ साथ दक्कन और अन्य भागों में भी सल्तनत की सीमा का प्रसार हुआ। बहुत से क्षेत्रों में इस्लाम शासकों का स्वीकृत धर्म था। यह स्थिति सोलहवीं शताब्दी में मुगल सल्तनत की स्थापना के साथ भी बरकरार रही। अठारहवीं शताब्दी में जो क्षेत्रीय राज्य उभर कर आए, उनमें कई राज्यों के शासक भी इस्लाम धर्म को मानने वाले थे। ठीक, और देखिए यहाँ पे उलमा, आलिम का बहुवचन, इस्लाम धर्म के ज्ञाता थे। उलमा कौन थे? इस्लाम धर्म की ज्ञाता थे। इस परिपाटी के संरक्षक होने के नाते वे धार्मिक, कानूनी और अध्यापन संबंधी जिम्मेदारी निभाते थे। तो उलमा के क्या कार्य थे? देखिए, धार्मिक, कानूनी और अध्यापन संबंधी जिम्मेदारी उलमा निभाते थे। ठीक, अब आ जाइए अगला, सैद्धांतिक रूप से मुसलमान शासकों को उलमा के मार्गदर्शन पर चलना होता था। उलमा क्या है अभी आपने समझा। उलमा से यह अपेक्षा, अपेक्षा की जाती थी कि वे शासन में शरिया का अमल सुनिश्चित करवाएंगे, है ना। और किंतु उपमहाद्वीप में स्थिति जटिल थी क्योंकि बड़ी संख्या इस्लाम धर्म को मानने वाली नहीं थी। इस संदर्भ में जिम्मी व्युत्पत्ति शब्द जिम्मा से अर्थात संरक्षित श्रेणी का प्रादुर्भाव हुआ। जिम्मी वे लोग थे जो उद्घटित धर्म ग्रंथ को मानने वाले थे, जैसे इस्लामी शासकों के क्षेत्र में रहने वाले यहूदी और ईसाई। ये लोग जजिया नाम का कर चुकाकर मुसलमान शासकों द्वारा संरक्षण दिए जा, जाने के अधिकारी हो जाती थी। ठीक, भारत में इसके अंतर्गत हिंदुओं को भी शामिल कर लिया गया। जैसे आप देखेंगे मुगल शासक अपने आप को न केवल मुसलमानों का अपितु सारे समुदायों का बादशाह मानते थे। ठीक, वास्तव में शास, शासक शासितों की तरह काफ़ी लचीली नीति अपनाते थे। उदारतः बहुत से शासकों ने भूमि अनुदान व कर की छूट हिंदू, जैन, पारसी, ईसाई, यहूदी धर्म संस्थाओं को दी तथा साथ ही गैर मुसलमान धार्मिक नेताओं के प्रति श्रद्धा भाव व्यक्त किया। ऐसे अनुदान अनेक मुगल बादशाहों जिसमें अकबर और औरंगजेब शामिल थे द्वारा दिए गए। अब देखिए सरिया, ये क्या है भाई, समझिए इसे आप लोग। सरिया मुसलमान समुदाय को निर्देशित करने वाला कानून है। ठीक है, सरिया आप लोग सुनते हैं, आज भी पेपरों न्यूज़पेपर में सुनते हैं। तो सरिया क्या है, ध्यान से समझिए। सरिया मुसलमान समुदाय को निर्देशित करने वाला क्या है, कानून है। यह कुरान शरीफ और हदीस पर आधारित है। ये किस पे आधारित है? कुरान शरीफ और हदीस पर आधारित है। क्लियर है, समझ में आ गया आप लोगों को? हदीस का अर्थ है पैगंबर साहब से जुड़ी परंपराएं, जिनके अंतर्गत उनके स्मृति है ना, ये आप रुकिए यहाँ मिटा दूं, ये लीजिए। ठीक है, तो जिनके अंतर्गत उनके स्मृत शब्द क्रियाकलाप भी आते हैं। जब अरब क्षेत्र से बाहर इस्लाम का प्रसार हुआ, जहाँ के आचार व्यवहार भिन्न थे, तो कियास सदृशता के आधार पर तर्क और इजमा समुदाय की सहमति को भी कानून का स्रोत माना जाने लगा। ठीक, इस तरह शरिया कुरान हदीस कियास इजमा से उद्भूत हुआ। ठीक है, इस तरह शरिया कुरान हदीस कियास और इजमा से उद्भूत हुआ।
अब देखिए, यहाँ पे चित्र आप देख रहे हैं, बादशाह जहांगीर तथा एक जोगी को दर्शाता हुआ मुगल चित्र यहाँ पे बना हुआ है। ये देखिए उसके जो है दरबारीगढ़ सेना लोग यहाँ पे हैं और यहाँ पे देखिए जहाँ छतरी लगाई गई है जहांगीर का, है ना, ठीक। तो एक जोगी को दर्शाता हुआ मुगल चित्र ये आप देख रहे हैं, ये जोगी बैठे हैं और ये जहांगीर को बातचीत करते हुए इस दृश्य में दिखाया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए अगला पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है, खंभात का गिरजा घर। अब देखिए इसे, यह उद्धरण उस फरमान बादशाह के हुक्मनामे का अंश है जिसे पंद्रह सौ अट्ठानवे में अकबर ने जारी किया था। तो क्या फरमान है भाई जो जारी किया गया था? देखिए, इसीलिए कहते हैं ना कि इतिहास दोस्तों जो है ना वो टाइम मशीन है, वो आपको घुमाता है खूब। जैसे टाइम मशीन में आप बैठिए और किसी भी टाइम में पहुंचिए, तो ऐसे ही इतिहास है। बहुत मज़ेदार विषय है। यह आपको टाइम मशीन की तरह जब चाहे जहाँ जब आप जहाँ जाना चाहें पहुँचा देता है। अब देखिए, अब आपको इतिहास पहुँचा दिया। अकबर का फैरान जो फरमान है जारी हुआ है, क्या ज, जो है फरमान जारी हो रहा है, आप वहाँ पहुँच चुके हैं। देखिए क्या फरमान जारी हो रहा है। हमारे बुलंद और मुकद्दस पवित्र जेहन में पहुँचा है कि यीशु की मुकद्दस जमात के पादरी खंभायत गुजरात के शहर में इबादत के लिए गिरजाघर एक इमारत की तामीर निर्माण करना चाहते हैं, इसलिए यह शाही फरमान जारी किया जाता किया जा रहा है। खंभायत के महान महानुभाव किसी भी तरह उनके रास्ते में न आए। ठीक है, उन्हें गिरजाघर को तामीर करने दें जिससे वे अपनी इबादत कर सकें। यह ज़रूरी है कि बादशाह के इस फरमान की तरह से तामील पालन हो। देख रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे देखिए सवाल भी पूछा है, ये वे कौन लोग थे जिनकी तरफ से अकबर को अपने फरमान की बेअदबी का अंदेशा था? ठीक है, तो कट्टर कट्टर जो कट्टरता वाले लोग होंगे वही होंगे, है ना। आपको क्या लगता है कमेंट में आप लोग लिखिए, बताइए।
चलिए, जोगी के प्रति श्रद्धा, अब ये आप पढ़ें। इस उद्धरण सोलह सौ इकसठ बासठ में औरंगजेब द्वारा एक जोगी को लिखे पत्र का अंश है। देखिए, बुलंद मकाम शिवमूरत गुरु आनंदनाथ जियो, जनाब ए मुहतरम श्रद्धेय, अमन और खुशी से हमेशा श्री शिव जियो की पनाह में रहें। पोशाक के लिए वस्त्र और पच्चीस रुपए की रकम जो भेंट के तौर पर भेजी गई है आप तक पहुंचेगी। जनाब मुहतरम, आप हमें लिख सकते हैं जब भी हमारी मदद की ज़रूरत हो, है ना। आगे देखें, लोक प्रचलन में इस्लाम, लोक प्रचलन में इस्लाम, इसे देखें, इस्लाम के आगमन के बाद जो परिवर्तन हुए वे शासक वर्ग तक ही सीमित नहीं थे, है ना, अपितु पूरे उपमहाद्वीप में दूर दराज तक और भिन्न विभिन्न सामाजिक समुदायों, किसानों, शिल्पी, योद्धा, व्यापारी के बीच फैल गए। उन्होंने, जिन्होंने इस्लाम धर्म कबूल किया, उन्होंने सैद्धांतिक रूप से इसकी पांच मुख्य बातें मानी। अल्लाह एकमात्र ईश्वर है, पैगंबर मुहम्मद उनके दूत शाहद हैं, दिन में पांच बार नमाज पढ़ी जानी चाहिए, खैरात जकात बांटनी चाहिए, रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना चाहिए और हज के लिए मक्का जाना चाहिए। ठीक। किंतु इन सार्वभौमिक तत्वों में अक्सर सांप्रदायिक शिया सुन्नी की वजहों से तथा स्थानीय लोकाचारों के प्रभाव की वजह से भी धर्मांतरित लोगों के व्यवहारों में भिन्नता देखने में आती है। ठीक। उदाहरणतः खोजा इस्माइली शिया समुदाय के लोगों ने कुरान के विचारों की अभिव्यक्ति के लिए देशी साहित्यिक विद्या का सहारा लिया। जीनन व्युत्पत्ति संस्कृत शब्द ज्ञान से नाम से, ध्यान दीजिए, जीनन नाम से भक्ति गीत जो राग में निबद्ध थे, पंजाबी, मुल्तानी, सिंधी, कच्छी, हिंदी, गुजराती और दैनिक प्रार्थना के दौरान गाए जाते थे। ठीक। इसके अलावा अरब मुसलमान व्यापारी को मालाबार तट केरल के किनारे बसे। उन्होंने न केवल स्थानीय मलयालम भाषा को अपनाया अपितु स्थानीय आचारों जैसे मातृकुलीयता और मातृगृहता को भी अपनाया, है ना। अब यहाँ पे एक खोज की पांडुलिपि आप देख रहे हैं, पहले चित्र को देख लीजिए, उसके बारे में बताते हैं आपको। देखिए, इसको आप पढ़ें।
खोजकी लिपि में लिपिबद्ध करने से पहले जीनन का मौखिक प्रेषण होता था। खोजकी लिपि स्थानीय लंडा व्यापारियों की संक्षिप्त लिपि से निकली है। पंजाब, सिंध और गुजरात की खोजा लोग सभी लंडा का प्रयोग करते थे, है ना। चलिए, एक सार्वभौमिक धर्म के स्थानीय आचारों के संग जटिल मिश्रण का सर्वोत्तम उदाहरण संभवतः मस्जिदों की स्थापना कला में दृष्टिगोचर होता है। मस्जिदों के कुछ स्थापत्य संबंधी तत्व सार्वभौमिक थे, जैसे इमारत का मक्का की तरह अनुष्ठान जो मेहराब, प्रार्थना का आला और मिंबर व्यासपीठ की स्थापना से लक्षित होता था, है ना। बहुत से तत्व ऐसे थे जिनमें भिन्नता देखने में आती है, जैसे छ और निर, जैसे छत और निर्माण का सामान। यहाँ पे आप देख रहे हैं, पहले मातृगृहता भी आप शब्द पढ़े थे, समझिए। मातृगृहता वह परिपाटी है जहाँ स्त्रियाँ विवाह के बाद अपने मायके में ही अपनी संतान के साथ रहती हैं और उनके पति उनके साथ आकर रह सकती हैं। ये देखिए, ये कहलाता है मातृगृहता का की परिपाटी, है ना। अब इसमें देखिए, स्त्रियाँ ब्याह के बाद क्या हो रहा है, मायके नहीं जाती, मतलब अपने ससुराल नहीं जा रही हैं, मायके में ही अपनी संतान के साथ रहती हैं और पति उनके साथ आकर रह सकते हैं। यानी पति उल्टा जो है अपने ससुराल आएंगे, पत्नी जो पत्नी नहीं जाएगी। इस परिपाटी को क्या कहते हैं, मातृ जो है मातृगृहता, है ना। और देखिए यहाँ पे चित्र ये है, केरल में तेरहवीं शताब्दी की एक मस्जिद, इसके शिखर के आकार की छत पर गौर कीजिए। ये देखिए, देख रहे हैं कैसी मस्जिद है, ईंटों से बनी अतिया मस्जिद, ये आपके सामने 1609 का समय है, जिला मयमनसिंह बांग्लादेश का ये स्थान है। आप चित्र देख रहे हैं। अब आगे देखें समुदायों के नाम। चलिए इसको आप समझें। हम अधिकतर हिंदू और मुसलमान जैसे शब्दों को धार्मिक समुदायों का निश्चित घोतक मान लेते हैं, है ना। किंतु सच तो यह है कि इन शब्दों का बहुत समय तक कोई प्रचलन नहीं था। जिन इतिहासकारों ने आठवीं से चौदहवीं शताब्दी के मध्य संस्कृत ग्रंथों और अभिलेखों का अध्ययन किया, वे इस तथ्य को उजागर करते हैं कि इस इनमें मुसलमान शब्द का शायद ही कहीं प्रयोग हुआ हो, है ना।
इनके, इसके विपरीत लोगों का वर्गीकरण उनके जन्मस्थान के आधार पर किया जाता था। इस तरह तुर्की मुसलमानों को तुरुष्क कहा गया, तजाकिस्तान से आए लोगों को ताजिक और फारस के लोगों को पारसी नाम से संबोधित किया गया। यदा कदा अन्य लोगों को को दिए गए नामों नए प्रवासियों के साथ भी जोड़ा गया। उदाहरण उदाहरणतः देखिए, तुर्क और अफगानों को शक और यमन भी कहा गया, है ना। इन प्रवासी समुदायों के लिए एक अधिक सामान्य शब्द म्लेच्छ म्लेच्छ था, जो इस बात की ओर इंगित करता था कि वह वर्ण नियमों का पालन नहीं करते थे और ऐसी भाषाएँ बोलते थे जो संस्कृत से नहीं उपजी थी। हालाँकि ऐसे शब्दों में हीन भावना नहीं थी, किंतु उन्हें एक ऐसे विशिष्ट मुसलमान धार्मिक समुदाय के लिए शायद ही प्रयुक्त किया जाता था जो हिंदू समुदाय के विपक्ष में हो, है ना। जैसा कि हमने अध्याय पाँच में देखा कि हिंदू शब्द अनेक तरह से इस्तेमाल किया जाता था और उसे धार्मिक समुदाय के एकमात्र अर्थ में सीमित नहीं किया जा, जा सकता। यहाँ पे आप देखिए, एक श्रीनगर के झेलम नदी के किनारे बनी शाह हमदान कश जो है मस्जिद कश्मीर की सभी मस्जिदों में मुकुट का नगीना समझी जाती है। ये देखिए, श्रीनगर के झेलम नदी के किनारे ये मस्जिद बनी हुई है। तो इसका निर्माण तेरह सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ। यह कश्मीरी लकड़ी के स्थापत्य कला का सर्वोत्तम उदाहरण है। यह फोटो में देख पा रहे हैं। इसके शिखर और नक्काशीदार छज्जे पर गौर कीजिए, यह पेपर मैसी से सजाई गई है। चलिए, सूफी मत का विकास, अगला पॉइंट आप इसे देखें। इस्लाम की आरंभिक शताब्दियों में धार्मिक और राजनीतिक संस्था के रूप में खिलाफत की बढ़ती विषय शक्ति के विरुद्ध कुछ आध्यात्मिक लोगों का रहस्यवाद और वैराग्य की ओर झुकाव बढ़ा, है ना। इन्हें सूफी कहा जाने लगा। इस्लाम की आरंभिक शताब्दी में धार्मिक और राजनीतिक संस्था के रूप में खिलाफत की बढ़ती विषय शक्ति के विरुद्ध कुछ आध्यात्मिक का लोगों का रहस्यवाद और वैराग्य की ओर झुकाव बढ़ा, ठीक। उन्हें क्या कहते हैं? सूफी कहा जाने लगा। इन लोगों ने रूढ़िवादी परिभाषाओं तथा धर्माचार्यों द्वारा की गई कुरान और सुन्ना पैगंबर के व्यवहार की बौद्धिक व्याख्या की आलोचना की।
इसके विपरीत उन्होंने मुक्ति की प्राप्ति के लिए ईश्वर की भक्ति और उनके आदेशों के पालन पर बल दिया। ठीक, उन्होंने पैगंबर मुहम्मद को इंसान कामिल बताते हुए अनुसरण करने की सीख दी। सूफियों ने कुरान की व्याख्या अपने निजी अनुभवों के आधार पर की। सूफीवाद और तसव्वुफ, इसे आप समझें, देखें। सूफीवाद 19वीं शताब्दी में मुद्रित एक अंग्रेजी शब्द है। इस सूफीवाद के लिए इस्लामी ग्रंथों में जिस शब्द का इस्तेमाल होता है वो है तसव्वुफ। कुछ विद्वानों के अनुसार यह शब्द सूफ से निकला है, जिसका अर्थ ऊन है। यह उस खुरदुरे ऊनी कपड़े की ओर इशारा करता है जिसे सूफी पहनते थे। अन्य विद्वान इस शब्द की व्युत्पत्ति सफा से मानते हैं, जिसका अर्थ है साफ। यह भी संभव है कि यह सफ, शब्द सफा से निकला है, जो पैगंबर की मस्जिद के बाहर एक चबूतरा था, जहां निकट अनुयायियों की मंडली धर्म के बारे में जानने के लिए इकट्ठी होती थी। ठीक, आगे देखें खानकाह और सिलसिला। ठीक, इसे आप देखिए, ग्यारहवीं शताब्दी तक आते आते सूफीवाद एक पूर्ण विकसित आंदोलन था, जिसका सूफी और कुरान से जुड़ा अपना साहित्य था। संस्थागत दृष्टि से सूफी अपने को एक संगठित समुदाय खानकाह फारसी के इर्द गिर्द स्थापित करते थे। खानकाह का नियंत्रण शेख अरबी, पीर अथवा मुर्शीद फारसी के हाथ में था। ठीक, वे अनुयायियों मुरीदों की भर्ती करते थे और अपने वारिस की नियुक्ति करते थे। किसकी? वारिस यानी खलीफा की नियुक्ति करते थे। आध्यात्मिक व्यवहार के नियम निर्धारण करने के अलावा खानकाह में रहने वालों के बीच के संबंध, शेख और जन सामान्य के बीच के रिश्तों की सीमा भी नियत करते थे। आगे देखें, सिलसिलों के नाम। ज़्यादातर सूफी वंश इन्हें स्थापित करने वालों के नाम पर पड़े। उदाहरणतः कादरी सिलसिला शेख अब्दुल कादिर जिलानी के नाम पर पड़ा। कुछ अन्य सिलसिलों का नामकरण उनके जन्म स्थान पर हुआ, जैसे चिश्ती नाम मध्य अफगानिस्तान के चिश्ती शहर से लिया गया। बारहवीं शताब्दी के आसपास इस्लामी दुनिया में सूफी सिलसिलों का गठन होने लगा।
सिलसिला का शाब्दिक अर्थ है जंजीर को, जो शेख और मुरीद के बीच एक निरंतर रिश्ते की घोतक है, जिसकी पहली अटूट कड़ी पैगंबर मोहम्मद से जुड़ी है। इस कड़ी के द्वारा आध्यात्मिक शक्ति और आशीर्वाद मुरीदों तक पहुंचता था। दीक्षा के विशिष्ट अनुष्ठान विकसित किए गए। दीक्षित को निष्ठा का वचन देना होता था। सिर मुड़ाकर थेगड़ी लगे वस्त्र धारण करने पड़ते थे। ठीक, पीर की मृत्यु के बाद उसकी दरगाह फारसी में उसका अर्थ दरबार उसके मुरीदों के लिए भक्ति का स्थल बन जाती थी। इस तरह पीर की दरगाह पर जियारत के लिए जाने की खास तौर से उनकी बरसी के अवसर पर परिपाटी चल निकली। इस परिपाटी को उर्स, विवाह मायने पीर की आत्मा का ईश्वर से मिलन कहा जाता था, क्योंकि लोगों का मानना था कि मृत्यु के बाद पीर ईश्वर से एकीभूत हो जाते हैं, है ना। और इस तरह पहले के बजाय उनके अधिक करीब हो जाते हैं। लोग आध्यात्मिक और ऐहिक कामनाओं की पूर्ति के लिए उनका आशीर्वाद लेने जाते थे। इस तरह शेख का वली के रूप में आदर करने की परिपाटी शुरू हुई। वली बहुवचन औलिया अर्थात ईश्वर का मित्र व सूफी जो अल्लाह के नज़दीक होने का दावा करता था और उनसे मिली बरकत से करामात करने की शक्ति रखता था। ठीक, आगे देखें, खानका के बाहर, इसे आप समझें। कुछ रहस्यवादियों ने सूफी सिद्धांतों की मौलिक व्याख्या के आधार पर नवीन आंदोलनों की नींव रखी, है ना। खानका का तिरस्कार करके यह रहस्यवादी फकीर की जिंदगी बिताते थे। निर्धनता और ब्रह्मचर्य को उन्होंने गौरव प्रदान किया। इन्हें विभिन्न नामों से जाना जाता था। कलंदर, मदारी, मलंग, हैदरी। सरिया की अवहेलना करने के कारण उन्हें बेसरिया कहा जाता था। इस तरह उन्हें सरिया का पालन करने वाले बासरिया सूफियों से अलग करके देखा जाता था। उपमहाद्वीप में चिल चिश्ती सिलसिला। बारहवीं शताब्दी के अंत में भारत आने वाले सूफी समुदायों में चिश्ती सबसे अधिक प्रभावशाली रहे। इसका कारण यह था कि उन्होंने न केवल अपने आप को स्थानीय परिवेश में अच्छी तरह ढाला, अपितु भारतीय भक्ति पर, भारतीय भक्ति परंपरा की विशेषताओं को भी अपनाया, है ना। आगे देखें अगला पॉइंट, चिश्ती खानकाह के में जीवन।
इसको आप देखें। खानकाह सामाजिक जीवन का केंद्र बिंदु था। हमें शेख निजामुद्दीन औलिया, समय इनका है चौदहवीं शताब्दी की खानकाह के बारे में पता है, जो उस समय के दिल्ली शहर के बाहरी सीमा पर यमुना नदी के किनारे गियासपुर में था। यहाँ कई छोटे छोटे कमरे और एक बड़ा हाल जमात खाना था, जहाँ सहवासी और अतिथि रहते और उपासना करते थे। सहवासियों में शेख का अपना परिवार, सेवक और अनुयायी थी। ठीक? शेख एक छोटे से कमरे में छत पर रहते थे, जहाँ वह मेहमानों से सुबह शाम मिला करते थे। आँगन एक गलियारे से घिरा होता था और खानका के चारों ओर से दीवार घेरे रहती थी। एक बार मंगोल आक्रमण के समय पड़ोसी क्षेत्र के लोगों ने खानकाह में शरण ली। चिश्ती सिलसिला के मुख्य उपदेशक, उपदेशकों को आप देख लीजिए, है ना, उनकी मृत्यु और स्थान कहाँ पे है, ध्यान दें। सूफी लोगों का नाम इधर लिखा हुआ है, उनका मृत्यु का वर्ष लिखा है यहाँ पे, और दरगाह का स्थान कहाँ है वो लिखा है। ठीक है, तो एक एक को आप देखते जाइए। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, इनका समय है 1235 ईस्वी, इनका दरगाह का स्थान कहाँ है? अजमेर। कहाँ पे है ये? राजस्थान में। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी 1235 में दिल्ली में। शेख फरी फरीदुद्दीन गज ए शंकर, ये कहाँ है? बारह सौ पैंसठ में, अजोधन पाकिस्तान में। शेख निजामुद्दीन औलिया 1325 ईस्वी दिल्ली में। शेख नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, ये कहाँ पे हैं? तेरह सौ छप्पन में दिल्ली। ठीक, चलिए यहाँ पे आगे देखें आप, यहाँ एक सामुदायिक रसोई लंगर फुतूह बिना मांगी खैर पर चलती थी। सुबह से देर रात तक सब तबके लोग, सिपाही, गुलाम, गायक, व्यापारी, कवि, राहगीर, धनी, निर्धन, हिंदू जोगी, कलंदर यहाँ अनुयायी बनने, इबादत करने, ताबीज लेने अथवा विभिन्न मसलों पर शेख की मध्यस्थता के लिए आते थे। ठीक, कुछ अन्य मिलने वालों में अमीर हसन सिजजी, अमीर खुसरो जैसे कवि तथा दरबारी इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी जैसे लोग शामिल थे। इन सभी लोगों ने शेख के बारे में लिखा। शेख के सामने झुकना, मिलने वालों को पानी पिलाना, दीक्षितों के सर का मुंडन, यौगिक व्यायाम आदि व्यवहार इस तथ्य के द्योतक हैं कि स्थानीय परंपराओं को आत्मसात करने का प्रयत्न किया गया।
शेख निजामुद्दीन ने कई आध्यात्मिक वारिसों का चुनाव किया और उन्हें उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में खानकाह स्थापित करने के लिए नियुक्त किया। इस वजह से चिश्तियों के उपदेश, व्यवहार, संस्थाएँ तथा शेख का यश चारों ओर फैल गया। उनकी तथा उनके आध्यात्मिक पूर्वजों की दरगाह पर अनेक तीर्थयात्री आने लगे। यहाँ पे दातागंज बख्श की कहानी यहाँ पे है, इसे आप देख लें। एक हज़ार उनतालीस ईस्वी में अबुल हसन अल हुजवीरी, जो अफगानिस्तान के शहर गजनी के निकट हुजवीरी के रहने वाले थे, उन्हें तुर्की सेना के कैदी के रूप में सिंध नदी पार करनी पड़ी। ध्यान दें, एक हज़ार उनतालीस ईस्वी में अबुल हसन अल हुजवीरी, जो अफगानिस्तान के जो है अफगानिस्तान के अफगानिस्तान के शहर गजनी के निकट हुज हुजवीर में रहने वाले थे, उन्हें तुर्की सेना के कैदी के रूप में सिंधु नदी पार करनी पड़ी। वह लाहौर में बस गए। फारसी में उन्होंने एक किताब लिखी, कश्फ उल मजजूब, पर्दे वाले की बेपर्दगी, है ना, जिसमें तसव्वुफ जो है के मायने और उसका पालन करने वाले सूफियों के बारे में बताया गया। हुजवीरी की एक हज़ार तिहत्तर में मृत्यु हुई और उन्हें लाहौर में दफनाया गया। ठीक है, और सुल्तान महमूद गजनी के पोते ने उनकी मज़ार पर दरगाह बनवाई। यह दरगाह उनकी बरसी के अवसर पर उनके अनुयायियों के लिए तीर्थस्थल बन गया। आज भी हुजवीरी दाता गंज बख्श के रूप में आदरणीय हैं और उनकी दरगाह को दाता दरबार यानी देने वाले की दरगाह कहा जाता है। आगे आप देखें, चिश्ती उपासना, ठीक, जियारत और कव्वाली। सूफी संतों की दरगाह पर की गई जियारत सारे इस्लामी संसार में प्रचलित है। इस अवसर पर संत के आध्यात्मिक आशीर्वाद यानी बरकत की कामना की जाती है। पिछले 700 सालों से अलग-अलग संप्रदायों, वर्गों, समुदाय के लोग पांच महान चिश्ती संतों की दरगाह पर अपनी आस्था प्रकट करते रहे। ठीक है, ऊपर दिए गए चार्ट देखिए, इनमें सबसे अधिक पूजनीय दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की है, जो अभी आपने चार्ट देखा है, जिन्हें गरीब नवाज कहा जाता है। ठीक, अब आगे आप देखें, ख्वाजा मोइनुद्दीन की दरगाह का सबसे पहला किताबी जिक्र चौदहवीं शताब्दी का है। ठीक है, यह दरगाह शेख की सदाचारिता और धर्मनिष्ठा तथा उनके आध्यात्मिक वारिसों की महानता और राजसी मेहमानों द्वारा दिए गए प्रश्रय के कारण लोकप्रिय थी। मोहम्मद बिन तुगलक, समय आप देख रहे हैं 1324 से इक्यावन तक का पहला सुल्तान था जो उस दरगाह पर आया, किंतु शेख की मज़ार पर सबसे पहले पहली इमारत मालवा के सुल्तान गियासुद्दीन खलजी ने पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बनाया। चूँकि यह दरगाह दिल्ली और गुजरात को जोड़ने वाली व्यापारिक मार्ग पर थी, अतः अनेक यात्री यहाँ आती थी। सोलहवीं शताब्दी तक आते आते अजमेर की यह दरगाह बहुत ही लोकप्रिय हो गई। इस दरगाह को जानने वाले तीर्थयात्रियों के भजनों ने अकबर को यहाँ आने के लिए प्रेरित किया। अकबर यहाँ चौदह बार आया, कभी तो साल में दो बार, दो तीन बार, कभी नई जीत के लिए आशीर्वाद लेने तो अथवा संकल्प की पूर्ति पर यहाँ या फिर पुत्रों के जन्म पर। ठीक है, शेख निजामुद्दीन औलिया और उसके शिष्य अमीर खुसरो का सत्रहवीं शताब्दी का ये चित्र आप देख रहे हैं यहाँ पे। अजमेर की तीर्थ यात्रा यात्रा पर बादशाह जहांगीर का स्वागत करते हुए शेख मनोहर नामक कलाकार का चित्र लगभग 1615, ये आप देखिए यहाँ पे इस चित्र को। चलिए आगे आप देखें, अगला पॉइंट हमें दिख रहा है मुल्क का चिराग। ठीक, इसे आप देखें। प्रत्येक सूफी दरगाह के कुछ विशिष्ट लक्षण होते थे। अठारहवीं शताब्दी में दक्कन के दरगाह कुली खान ने शेख नसीरुद्दीन चिराग देहली की दरगाह के बारे में मुरक्का ए देहली दिल्ली की एल्बम में लिखा कि शेख सिर्फ देहली के ही चिराग नहीं अपितु सारे मुल्क के चिराग हैं, है ना। और लोग, लोगों का हुजूम यहाँ आता है, ख़ास तौर से इतवार के रोज़। दिवाली के महीने में दिल्ली की सारी आबादी दरगाह पर उमड़ जाती है, आती है और हौज के पास तंबू गाड़ कर कई दिनों तक यहाँ रहते हैं। पुराने रोगों को ठीक करने के लिए वे यहाँ नहाते हैं। हिंदू मुसलमान एक ही भावना से आते हैं। सुबह से शाम तक लोग आते हैं और पेड़ की छाँव में हँसी खुशी समय बिताते हैं। ठीक, अब आइए इधर जो पॉइंट है देखिए, मुग़ल शहजादी जहाँ आरा की तीर्थ यात्रा सोलह सौ तिरालीस की ईस्वी की। अब इसे आप देखिए, इनके बारे में सुनिए। निम्नलिखित गद्यांश जहाँ आरा द्वारा रचित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी मुनीस अल अकाह यानी आत्मा का विश्वस्त से लिया गया है। क्या लिखा है देखिए, अल्लाह ताला की तारीफ के बाद यह फ़कीरा जहाँ आरा राजधानी आगरा से अपने पिता बादशाह शाहजहाँ के संग पाक और बेजोड़ अजमेर के लिए निकली। मैं इस बात के लिए वायदा पस्त परस्त थी कि हर रोज़ और हर मुकाम पर मैं दो बार दो बार की अख्तियारी नमाज अदा करूँगी। बहुत दिन मैं रात को बाघ के चमड़े पर नहीं सोई और अपने पैर मुकद्दस दरगाह की तरफ नहीं फैलाए, न ही मैंने अपने पीठ उसकी तरफ की। मैंने मैं पेड़ के नीचे दिन गुजारती थी। ठीक, वीरवार को रमज़ान के मुकद्दस महीने के चौथे रोज़ मुझे चिराग और इतर में डूबे दरगाह की जियारत की खुशी हासिल हुई। चूँकि दिन की रोशनी की एक छड़ी बाकी थी, मैं दरगाह के भीतर गई, अपने जर्द चेहरे को उसकी चौखट चौखट की धूल से रगड़ा। दरवाजे से मुकद्दस दरगाह तक मैं नंगे पाँव वहाँ की ज़मीन को चूमती हुई गई। गुंबद के भीतर रोशनी से भरी दरगाह में मैंने मज़ार के चारों ओर सात फेरे लिए, है ना। आखिर में अपने हाथों से मुकद्दस दरगाह पर मैंने उस सबसे उम्दा इतर छिड़का। चूँकि गुलाबी दुपट्टा जो मेरे सिर पर था मैं उतार चुकी थी उतार चुकी थी, इसलिए कि मैंने मुकद्दस मज़ार के ऊपर रखा।
अब आ जाइए आगे देखें। उन्होंने यह परंपरा 1580 तक बनाए रखी। प्रत्येक यात्रा पर बादशाह दान भेंट किया करते थे, जिनके ब्यौरे शाही दस्तावेजों में दर्ज हैं। उदाहरण के लिए पंद्रह में उन्होंने तीर्थयात्रियों के लिए खाना पकाने हेतु विशाल देग दरगाह भेंट की। उन्होंने दरगाह के अहाते में एक मस्जिद भी बनवाई। नाच और संगीत भी जियारत का हिस्सा थे। खासतौर से कव्वालों द्वारा प्रस्तुत रहस्यवादी गुणगान पर परमानंद की भावना को उभारा जा सके। सूफी संत जिक्र, ईश्वर का नाम जप या फिर क्षमा श्रवण करना यानी आध्यात्मिक संगीत की महफिल द्वारा ईश्वर की उपासना विश्वास रखते थे। चिश्ती उपासना पद्धत सभा का महत्व इस तथ्य से पुष्टि करता है। चिश्ती स्थानीय भक्ति परंपरा से जुड़े। ठीक है, अब अगला पॉइंट दोस्तों आप देखिए, भाषा और संपर्क, इसे आप पढ़ें। अब भाषा और संपर्क में दोस्तों आप देखिए, न केवल सभा में, ठीक है, चिश्तियों ने स्थानीय भाषा को अपनाया, अपितु दिल्ली में चिश्ती सिलसिले के लोग हिंदवी में बातचीत करते थे, है ना। बाबा, ये ध्यान दें, बाबा फरीद ने क्षेत्रीय भाषा में काव्य रचना की जो गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है। ठीक, कुछ और सूफियों ने लंबी कविताएँ मसनवी लिखी, जहाँ ईश्वर के प्रति प्रेम को मानवीय प्रेम के रूपक के द्वारा अभिव्यक्त किया गया है, है ना। उदाहरण, उदाहरणतः मलिक मोहम्मद जायसी का प्रेमाख्यान पद्मावत, पद्मिनी और चित्तौड़ के राजा रतन सेन की प्रेम कथा के इर्द गिर्द घूमता है। उसकी आजमाइश प्रतीक है आत्मा की परमात्मा तक पहुँचने की यात्रा का। अक्सर खानकाहों में समा के दौरान ऐसे काव्यों का वाचन होता था। और ये अभी आपने पद्मावत मूवी भी आई थी, हो गए काफ़ी दिन हो गया, देखा होगा आपने। तो उसमें रतन Singh और पद्मिनी की स्टोरी थी, राजकुमारी की। विवाद भी हुआ था इस पिक्चर पे। आगे देखें, सूफी कविता, सूफी कविता की एक भिन्न विधा की रचना बीजापुर कर्नाटक के आसपास हुई, है ना। यह दक्कनी उर्दू का रूप में लिखी छोटी सी कविताएँ थी जो सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में इस क्षेत्र में बसने वाले चिश्ती संतों द्वारा रची गई थी, है ना।
और ये रचनाएँ संभवतः औरतों द्वारा घर का काम जैसे चक्की पीसते, चरखा काटते हुए गाई जाती थी। कुछ और रचनाएँ लोरी नामा और शादी नामा के रूप में लिखी गई। यह संभव है कि इस क्षेत्र के सूफी या यहाँ पहले से चलती आई भक्ति परंपरा से प्रभावित हुए। यहाँ पे अमीर खुसरो और कौल पॉइंट आप देख रहे हैं। आइए इसे देखिए। अमीर खुसरो समय बारह सौ तिरपन से 1325, महान कवि, संगीतज्ञ तथा शेख निजामुद्दीन औलिया के अनुयायी थे। उन्होंने कौल, अरबी शब्द जिसका अर्थ है कहावत, का प्रचलन करके चिश्ती समा को एक विशिष्ट आकार दिया। कौल कव्वाली के शुरू और आखिर में गाया जाता था। इसके बाद सूफी कविता का पाठ होता था। फारसी, हिंदवी, उर्दू में होती थी। कभी-कभी इन तीनों की भाषाओं के शब्द इनमें मौजूद होते थे। शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर गाने वाले कव्वाल अपने गायन की शुरुआत कौल से करते थे। उपमहाद्वीप की सभी दरगाहों पर कव्वाली गाई जाती है। ठीक है, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह की कव्वाली यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये गाते हुए, और ये भाई हारमोनिया बजा रहे हैं, आप देख रहे हैं, बाकी लोग बैठे हुए हैं, सुन रहे हैं, है ना। अब देखिए अगला पॉइंट हमें दिख रहा है चरखा नामा। ठीक, ये क्या है, आप इसे पढ़ें। यह गीत चरखे से चलने की धुन पर आधारित है। जैसे आप रुई लेते हैं, आप जिक्र ए जाली कर दें। जैसे आप रुई को धुनते हैं, आप जिक्र ए कल्बी करें। जैसे आप धागे को फिरकी पर लपेटते हैं, आप जिक्र ए आईनी करें। जिक्र पेट से छाती तक का उच्चारित किया जाए। उसे धागे की तरह गले से उतारें। श्वास के धागे एक एक गिने, बहन चौबीस हजार तक गिने, सुबह शाम ऐसा करें और इसे तोहफे में अपने पीर को पेश करें। आगे देखें, लिंगायतों द्वारा लिखे गए कन्नड़ के वचन पंढरपुर के संतों द्वारा लिखे मराठी के अभंगों ने भी उन पर अपना प्रभाव छोड़ा। इस माध्यम से इस्लाम दक्कन के गांव में जगह पाने में सफल हुए। ठीक, सूफी और राज्य, अगला पॉइंट है, इसे आप लोग ध्यान से सुने। अगर वीडियो दोस्तों बड़ा लग रहा है तो थोड़ा सा ब्रेक जरूर लिया करिए, थोड़ा वीडियो रोक करके अपना खाइए पीजिए, घूमिए टहरिए, जो मन कर रहा है करिए, फिर वीडियो देखिए, है ना। थोड़ा वीडियो बड़ा है तो इसलिए आप जो है उबेंगे नहीं, थोड़ा ब्रेक ले लिया करिए बीच बीच में, है ना। लेकिन सुनिए ध्यान से, अगर एक बार नहीं समझ में आए तो दो बार तीन बार वीडियो आप जो है देखेंगे तो समझ में अच्छे से आएगा, है ना। और ये कास्ट जो Class 12th की हिस्ट्री है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, बहुत सारे क्वेश्चन आपके इसी से सॉल्व हो जाएंगे अगर ध्यान से आपने केवल Class 12th की हिस्ट्री आपने पढ़ ली है तो। ध्यान दीजिए, सूफी और राज्य चिश्ती संप्रदाय की एक और विशेषता संयम और सादगी का जीवन था, जिसमें सत्ता से दूर रहने पर बल दिया जाता था। किंतु इसका मतलब यह नहीं था कि राजनीतिक सत्ता से अलगाव का भाव रखा जाए। सत्ताधारी विशिष्ट वर्ग अगर बिना मांगे अनुदान या भेंट देता था तो सूफी संत उसे स्वीकार करते थे। सुल्तानों ने खानकाहों को कर मुक्त इनाम भूमि अनुदान में दी, दान संबंधी न्यास स्थापित किए। चिश्ती धन और सामान के रूप में दान स्वीकार करते थे, किंतु उनको संजोने के बजाय खाने, कपड़े, रहने की व्यवस्था, अनुष्ठानों जैसे समा की महफिलों पर पूरी तरह खर्च कर देते थे। इस तरह शेख के नैतिक अधिकार की पुष्टि होती थी। आम लोगों का उनकी ओर झुकाव बढ़ता था। सूफी संतों की धर्मनिष्ठा, विद्वता और लोगों द्वारा उनकी चमत्कारी शक्ति में विश्वास उनकी लोकप्रियता का कारण था, है ना। इन वजहों से शासक भी उनका समर्थन हासिल करना चाहते थे। शासक न केवल सूफी संतों के से संपर्क रखना चाहते थे, अपितु उनके समर्थन के भी कायल थे। जब तुर्कों ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की तो उलमा द्वारा शरिया लागू की जाने की मांग को ठुकरा दिया। सुल्तान जानते थे कि उनकी अधिकांश प्रजा इस्लाम धर्म मानने वाली नहीं है, है ना। ऐसे समय सुल्तानों ने सूफी संतों का सहारा लिया जो अपनी आध्यात्मिक सत्ता को अल्लाह से उद्भूत मानते थे। उलमा द्वारा शरिया की व्याख्या पर निर्भर नहीं थे। यह भी माना जाता था कि औलिया मध्यस्थ के रूप में ईश्वर से लोगों की ऐहिक और आध्यात्मिक दशा में सुधार लाने का कार्य करते थे। शायद इसलिए शासक अपनी कब्र सूफी दरगाहों और खानकाहों के नज़दीक बनाना चाहते थे। सुल्तानों और सूफियों के बीच तनाव के उदाहरण भी मौजूद हैं।
अपनी सत्ता का दावा करने के लिए दोनों ही कुछ आचारों पर बल देते थे, जैसे झुककर प्रणाम और कदम चूमना। कभी-कभी सूफी शेखों को आडंबरपूर्ण पदवी से संबोधित किया जाता था। उदाहरणतः शेख निजामुद्दीन औलिया के अनुयायी उन्हें सुल्तान उल शेख अर्थात शेखों में सुल्तान कहकर संबोधित करती थी। सूफी और राज्य, यहाँ पे इसको आप पढ़ लें। कुछ अन्य सूफी भी, जैसे कि दिल्ली सल्तनत के युग में सुहरावर्दी और मुगल युगीन नक्शबंदी राज्य से जुड़े रहे, लेकिन उनके जुड़ाव के तरीके चिश्तियों से भिन्न थे। कभी-कभी सूफी दरबारी पद भी स्वीकार कर लेती थी, है ना। आगे देखें आप, शाही भेंट अस्वीकार। इसमें आप देखें, यह उद्धरण सूफी ग्रंथ से है। शेख निजामुद्दीन औलिया की खानकाह में 1313 ईस्वी में हुई घटना का वर्णन करता है। क्या लिखा है भाई, देखिए आप, जो है मेरी अम, मेरी अच्छी किस्मत थी। अमीर हसन जी कहते हैं, मेरी अच्छी किस्मत थी कि मैं उनके निजामुद्दीन औलिया कदम चूम सका। इस समय एक स्थानीय शासक ने दो बगीचे और बहुत सी ज़मीन का पट्टा शेख साहब को भेजा है, है ना। दो बगीचे और बहुत सी ज़मीन का पट्टा शेख साहब को भेजा है। साथ ही इनके रख रखाव के लिए औजार व आवश्यक वस्तुएं भेजी हैं। शासक ने यह भी साफ किया कि वह बगीचों और ज़मीन पर अपना हक कहते हैं। हम ज़मीन, खेत और बगीचे का मुझे क्या करना है, हमारे कोई भी आध्यात्मिक गुरु ने इस तरह का काम नहीं किया। फिर उन्होंने एक उचित कहानी सुनाई। सुल्तान गियासुद्दीन, जो उस समय उलूग खान के नाम से जाने जाते थे, शेख फरीद फरीदुद्दीन से मिलने आए। उन्होंने शेख को कुछ धनराशि और चार गांवों का पट्टा भेंट किया। धन दरवेशों के लिए था, जमीन शेख के अपने इस्तेमाल के लिए थी। मुस्कुराते हुए शेख अल इस्लाम फरीदुद्दीन ने कहा, मुझे धन दे दो, मैं इसे दरवेशों में बांट दूंगा, पर जहाँ तक ज़मीन के पट्टे का सवाल है उसे उन लोगों को दे दो जिन्हें उनकी कामना है, है ना। और देखिए चित्र यहाँ पे आप देख रहे हैं, अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी में बाबा फरीद के वंशज शेख सलीम चिश्ती की दरगाह यहाँ पे आप देख रहे हैं चित्र में, है ना। यह दरगाह चिश्तियों और मुगल राज्य के घनिष्ठ संबंधों का प्रतीक थी, ठीक है।
आ जाइए आगे देखें। नवीन भक्ति पंथ, उत्तर भारत में संवाद और सहमति। अनेक संत कवियों ने नवीन सामाजिक परिस्थितियों, विचारों, संस्थाओं के साथ स्पष्ट और सांकेतिक दोनों किस्म के संवाद कायम किए। इस काल के तीन प्रमुख प्रभावकारी व्यक्तियों पर दृष्टिपात कर हम देखेंगे कि इन संवादों को किस भांति अभिव्यक्ति मिली है। ठीक, एक ईश्वर, यहाँ पे इसको आप देख लें, यह रचना कबीर की मानी जाती है। हे भाई, यह बताओ किस तरह हो सकता है कि संसार के एक नहीं दो स्वामी हों। अब देखिए कबीर की ये रचना है, कबीर क्या कर रहे हैं कि हे भाई बताओ किस तरह हो सकता है कि संसार के एक नहीं दो स्वामी हों। कितना अच्छा लिखा है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत मजा आएगा आपको। किसने तुम्हें भ्रमित किया, किसने तुम्हें भ्रमित किया? ईश्वर को अनेक नामों से पुकारा जाता है, जैसे अल्लाह, राम, करीम, केशव, हरि, हजरत, है ना। विभिन्नताएं तो केवल शब्दों में हैं, जिनका आविष्कार हम स्वयं करते हैं। कबीर कहते हैं कि दोनों ही भुलावे में हैं। अब देखिए कबीर क्या कर रहे हैं कि दोनों ही भुलावे में हैं, इनमें से कोई एक राम को प्राप्त नहीं कर सकता। एक बकरे को मारता है तो दूसरा गाय को। वे पूरा जीवन विवादों में ही गंवा देते हैं। ठीक, अब आगे देखिए यहाँ पे अगला पॉइंट, दैवी वस्त्र की बुनाई कबीर। अब देखिए कबीर लगभग चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी उनका समय है कबीर का। इस पृष्ठभूमि में उभरने वाले संत कवियों में अप्रतिम थे। इतिहासकारों ने उनके जीवन और काल का अध्ययन उनके काव्य और बाद में लिखी गई जीवनियों के आधार पर किया है। इतिहासकारों ने उनके जीवन और काल का अध्ययन उनके काव्य और बाद में लिखी गई जीवनियों के आधार पर किया है, है ना। यह प्रक्रिया कई वजहों से चुनौतीपूर्ण रही। कबीर की बानी तीन विशिष्ट किंतु परस्पर व्याप्त परिपाटियों में संकलित है। कबीर बीजक कबीर पंथियों द्वारा वाराणसी तथा उत्तर प्रदेश के अन्य स्थानों पर संरक्षित हैं। कबीर ग्रंथावली का संबंध राजस्थान के दादू पंथियों से है। इसके अतिरिक्त कबीर के कई पद आदि ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। लगभग सभी पांडुलिपि संकलन कबीर की मृत्यु के बाद, मृत्यु के बहुत बाद में किए गए। उन्नीसवीं शताब्दी में उनके पद संग्रहों को बंगाल, गुजरात, महाराष्ट्र जैसे क्षेत्रों में मुद्रांकित किया गया।
कबीर की रचनाएँ अनेक भाषाओं और बोलियों में मिलती हैं। इनमें से कुछ निर्गुण कवियों की खास बोली संत भाषा में है। कुछ रचनाएँ जिन्हें उलटबासी, उल्टी कही उक्तियाँ के नाम से जाना जाता है, इस प्रकार से लिखी गई है कि रोजमर्रा के अर्थ को उलट गया। इन उलटबासी रचनाओं का तात्पर्य परम सत्य के स्वरूप को समझने की मुश्किल दर्शाता है। केवल ज फूल्या फूल बिन समंदरी लगी आगी जैसे अभिव्यंजनाएँ कबीर की रहस्यवादी अनुभूतियों को दर्शाती हैं। कबीर बानी की एक और विशेषता यह है, उन्होंने परम सत्य को वर्णित करने के लिए अनेक परिपाटियों का सहारा लिया। इस्लामी दर्शन की तरह वे सत्य को अल्लाह, खुदा, हजरत, पीर कहते हैं। वेदांत दर्शन से प्रभावित वे सत्य को अलख, अदृश्य, निराकार, ब्रह्मन, आत्मन कहकर भी संबोधित करते हैं, है ना। कबीर कुछ और सब शब्द पदों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे शब्द और शून्य। यह अभिव्यंजनाएं योगी परंपरा से ली गई हैं, ठीक है। आगे देखें, विविध और कभी तो विरोधात्मक विचार इन पदों में व्यंजित होते हैं। कुछ कविताएं इस्लामी दर्शन के एकेश्वरवाद, मूर्ति भंजन का समर्थन करते हुए हिंदू धर्म के बहुदेववाद और मूर्ति पूजा का खंडन करती है। अन्य कविताएं जिक्र और इश्क के सूफी सिद्धांतों का इस्तेमाल नाम सिमरन की हिंदू परंपरा की अभिव्यक्ति करने के लिए करती हैं, है ना। क्या ये सभी कविताएं कबीर द्वारा रची गई हैं? यह कहना मुश्किल है। विद्वान पदों की भाषा, शैली और विषय वस्तु आधार पर स्थापित स्थापित करने की कोशिश करते हैं। कौन से पद कबीर के हैं? कबीर की समृद्ध परंपरा इस तथ्य को घोतक है। कबीर पहले और आज भी उन लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं जो सत्य की खोज में रूढ़िवादी धार्मिक, सामाजिक संस्थाओं, विचारों, व्यवहारों को प्रश्नवाचक दृष्टि से देखते हैं। कबीर के विचार संभवतः अवध, उत्तर प्रदेश की सूफी और योगी परंपरा के साथ हुए संवाद विवाद के माध्यम से घनीभूत हुए, है ना। कबीर की विरासत पर उन अनेक गुटों ने दावा किया जो उन्हें याद करते थे। आज भी हम कह रहे हैं, यह तथ्य इस बात को उजागर होता है। इस विषय पर आज भी विवाद है कि वह जन्म से हिंदू थे अथवा मुसलमान। यह विवाद अनेक संत जीवनियों में उभर कर आते हैं। सत्रहवीं शताब्दी यानी उनकी मृत्यु के 200 वर्ष बाद में लिखी गई।
वैष्णव परंपरा की जीवनियों में कबीर कबीर का अरबी में अर्थ महान, है ना? कबीर का अरबी में अर्थ क्या है? कबीर का अर्थ क्या है? महान को जन्म से हिंदू कबीरदास बताया गया, किंतु उनका पालन गरीब मुसलमान परिवार में हुआ जो जुलाहे थे। कुछ समय पहले ही इस्लाम धर्म के अनुयायी बने थे। इन जीवनियों में यह भी कहा जाता है कि कबीर को भक्ति का मार्ग दिखाने वाले गुरु रामानंद थे, किंतु कबीर के पद गुरु, सदगुरु संबोधन का इस्तेमाल किसी विशेष व्यक्ति के संदर्भ में नहीं करते। इतिहासकारों का यह भी मानना है कि कबीर के रामानंद का समकालीन होना मुश्किल प्रतीत होता है, जब तक उन्हें बहुत सी लंबी आयु न दे दी जाए। अंत में वे परंपराएँ जो दोनों को जोड़ती हैं स्वीकार नहीं की जा सकती, किंतु उनसे यह अवश्य पता चलता है कि कबीर की विरासत बाद की पीढ़ी के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी। अब यहाँ पे देखिए एक चित्र है, इसे आप देख लें, फिर आगे पढ़ा जाए। ये देखिए, राह चलते संगीतकार सत्रहवीं शताब्दी का एक मुगल चित्र है। यह संभव है कि ऐसे गायक संतों की रचनाओं को गाते थे। ये देखिए, है ना, और सुनने वाले लोग बैठे हैं, है ना। ये देखिए तोता भी बैठा है यहाँ पे। चलिए अब अगले पॉइंट में आ जाते हैं, बाबा गुरु नानक और पवित्र शब्द। ठीक है, अब इन्हें आप जो है पढ़िए, इनके बारे में पढ़िए। बाबा गुरु नानक, समय देखिए चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस का जन्म एक हिंदू व्यापारी परिवार में हुआ। उनका जन्मस्थल मुख्यतः इस्लाम धर्म धर्मावलंबी पंजाब का ननकाना गांव था, रावी नदी के पास था। उन्होंने फारसी पढ़ी और लेखाकार के कार्य का प्रशिक्षण प्राप्त किया। उनका विवाह छोटी छोटी आयु में ही हो गया था, किंतु अपना अधिक समय सूफी और भक्त संतों के बीच गुजारते थे। उन्होंने दूर दराज की यात्राएं भी की। बाबा गुरु नानक का संदेश उनके भजनों और उपदेशों में निहित है। इससे पता चलता है कि उन्होंने निर्गुण भक्ति का प्रचार किया। धर्म के सभी बाहरी आडंबरों को उन्होंने अस्वीकार किया, जैसे यज्ञ, अनुष्ठानिक स्नान, मूर्ति पूजा, कठोर तप। हिंदू और मुसलमानों के धर्म ग्रंथों को भी उन्होंने नकारा, है ना। बाबा गुरु नानक के लिए परम पूर्ण रब का कोई लिंग आकार नहीं था। उन्होंने इस रब की उपासना के लिए एक सरल उपाय बताया और वह था निरंतर स्मरण व नाम का जाप। उन्होंने अपने विचार पंजाबी भाषा में शब्द के माध्यम से रखे। बाबा गुरु नानक यह शब्द अलग-अलग रागों में गाते थे। उनका सेवक मर्दाना रबाब बजाकर उनका साथ देता था।
बाबा गुरु नानक ने अपने अनुयायियों को एक समुदाय में संगठित किया। सामुदायिक उपासना संगत को नियत निर्धारित किए। जहाँ समुदाय सामूहिक रूप से पाठ होता था, उन्होंने अपने अनुयायी अंगद को अपने बाद गुरुपद आसीन किया। इस परिपाटी का पालन 200 वर्षों तक होता रहा। ऐसा प्रतीत होता है कि बाबा गुरु नानक किसी नवीन धर्म की स्थापना नहीं करना चाहते थे, किंतु उनकी मृत्यु के बाद उनके अनुयायियों ने अपने आचार व्यवहार को सुगठित कर अपने को हिंदू और मुसलमान दोनों से पृथक चिन्हित किया। है ना? गुरु नानक के बारे में दोस्तों मैंने पूरा वीडियो बनाया है और भी जो गुरु हुए हैं सिख धर्म के वो मैंने वीडियो बनाए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख सकते हैं। ठीक, तो ध्यान दें, हिंदू और मुसलमान से पृथक चिन्हित करना किया। पांचवें गुरु अर्जुन देव जी ने बाबा गुरु नानक तथा उनके चार उत्तराधिकारियों बाबा फरीद, रविदास और कबीर की वाणी को आदि ग्रंथ साहिब में संकलित किया। इनको गुरुबानी कहा जाता है, है ना। ये अनेक भाषाओं में रचे गए। सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में दसवें गुरु गुरु गोविंद Singh जी ने नवे गुरु तेग बहादुर की रचनाओं को भी इसमें शामिल किया। इस ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब कहा गया। गुरु ग्रंथ गुरु गोविंद Singh ने खालसा पंथ पवित्रों की सेना की नींव डाली, है ना। खालसा, ध्यान दें, गुरु गोविंद Singh ने खालसा पंथ, अब ये खालसा पंथ का अर्थ क्या होता है? पवित्रों की सेना, पवित्रों की सेना, है ना, की नींव डाली। उनके पांच प्रतीकों का वर्णन किया। अब देखिए, पांच प्रतीकों का वर्णन भी किए हैं। कौन सा है? बिना कटे केस, है ना। आप देखते हैं बहुत सारे पंजाबी जो हैं और उनके बड़े जो है बाल होते हैं, कृपाण होता है उनके पास जो है, देखें आप रखे रहते हैं, कच्छ, कंघा और लोहे का कड़ा, है ना। तो उन्होंने ये प्रतीकों का जो है वर्णन किया, आज भी हमें देखने को मिलता है। गुरु गोविंद Singh के नेतृत्व में समुदाय एक सामाजिक धार्मिक सैन्य बल के रूप में संगठित होकर सामने आया। मीराबाई भक्तिमय राजकुमारी, ठीक, यहाँ पे एक आप पहले देखिए मूर्ति देख रहे हैं, पंद्रहवीं शताब्दी की तमिलनाडु से प्राप्त पत्थर की मूर्ति। यहाँ कृष्ण को बांसुरी बजाते हुए दिखाया गया है। मीराबाई कृष्ण की इसी रूप की को पूजती थी। ये देख रहे हैं, बंसी बजाते हुए मूर्ति आपको दिख रही है और इसी रूप में मीराबाई कृष्ण भगवान को पूजती थी, है ना। तो मीराबाई भक्तिमय राजकुमारी, आइए इस पॉइंट को आप जो है ध्यान से सुने। मीराबाई लगभग पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी इनका समय है। संभवतः भक्ति परंपरा की सबसे सुप्रसिद्ध कवित्री हैं, है ना। और उनकी जीवनी उनके लिखे भजनों के आधार पर संकलित की गई है, जो शताब्दियों तक मौखिक रूप से संप्रेषित होते रहे, है ना। उनकी जीवनी उनके लिखे भजनों के आधार पर संकलित की गई है, जो शताब्दियों तक मौखिक रूप से संप्रेषित होते रहे। आप जानते हैं कि पहले जो है कागज़ आज की तरह आसान नहीं था कि कोई चीज़ लिख दी जाए, या आप तो ऐसा डाटा नहीं था कि बस फोल्डर कंप्यूटर निकाला, मोबाइल निकाला, लिख दिया, डाटा सेव हो गया, ऐसा तो कुछ था नहीं, है ना। तो अब भाई उस समय एक भाई कुछ लोगों ने बताया और फिर उसको जो है कुछ लोगों ने सुना, फिर वो अपने बच्चों को बताए, बच्चे बच्चों को बताए, इस तरह चलता रहा उनके बारे में, मीराबाई के बारे में कहानियाँ, उनके बारे में जो जानकारी थी, है ना, एक से दूसरे को ट्रांसफ़र होती रही। तो मीराबाई मारवाड़ के मेड़ता ज़िले की एक राजपूत राजकुमारी थी, जिनका विवाह उनकी इच्छा के विरुद्ध मेवाड़ के सिसोदिया कुल में कर दिया गया। उन्होंने अपने पति की आज्ञा की अवहेलना करते हुए पत्नी और माँ के परंपरागत दायित्व को निभाने से इनकार किया। विष्णु के अवतार कृष्ण को एकमात्र पति स्वीकार किया। उनके ससुराल वालों ने उन्हें विष देने का प्रयत्न किया, किंतु वह राजभवन से निकलकर एक परिवाज्रिक परिव्राजिका संत बन गई। आगे देखें, कृष्ण के प्रति प्रेम। अब इसे आप लोग पढ़िए, देखिए ध्यान से। यह मीरा द्वारा रचित एक गीत का अंश है। अगर चंदड़ के चिता बढ़ाऊं, यह अगर अगर चंदड़ की चिता बढ़ाऊं, अपड़े हाथ जला जा, जल बल भई भसम की ढेरी, अपड़े अंग लगा जा। मीरा कहे प्रभु किधर नागर, जोत में जोत मिला जा। एक और पद मेरे वह कहती है, राणो जी मेवाड़ो म्यारो कोई करसी। मैं तो गोविंद रा गुड़ गावस्या, राणो जी रुससी गांव रखासी, हरि रूम्या कुम कुमलास्या, है ना।
आगे देखें, उन्होंने अंतर मन की भाव प्रवणता को व्यक्त करने वाले अनेक गीतों की रचना की। कुछ परंपराओं के अनुसार मीरा के गुरु रैदास थे, जो एक चर्मकार थे। इससे पता चलता है कि मीरा ने जातिवादी समाज की रूढ़िवादियों का उल्लंघन किया। ऐसा माना जाता है कि अपने पति के राजमहल के ऐश्वर्य को त्याग कर उन्होंने विधवा के सफ़ेद वस्त्र अथवा सन्यासिनी के जोगिया वस्त्र धारण किए, है ना। हालाँकि मीराबाई के आसपास अनुयायियों का जमघट नहीं लगा और उन्होंने किसी निजी मंडली की नींव नहीं डाली, किंतु फिर भी वह शताब्दियों की प्रेरणा का स्रोत रही। उनके रचित पद आज भी स्त्रियों और पुरुषों द्वारा गाए जाती हैं, खास तौर से गुजरात, राजस्थान के करीब लोगों द्वारा जिन्हें नीच जाति समझा जाता है, है ना। अगला पॉइंट यहाँ पे एक देखिए, हमें शंकर देव के बारे में आप देखें, समझें इनके बारे में। पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में असम में शंकर देव वैष्णव धर्म के मुख्य प्रचारक के रूप में उभरे। उनके उपदेशों को भगवती धर्म कहकर संबोधित किया जाता है, क्योंकि भगवत गीता और भगवत पुराण पर आधारित थी। ये उपदेश सर्वोच्च देवता विष्णु के प्रति पूर्ण समर्पण जो है भाव पर केंद्रित थी। शंकर देव ने भक्ति के लिए नाम कीर्तन और श्रद्धावान भक्तों के सत्संग में ईश्वर के नाम उच्चारण पर बल दिया। उन्होंने आध्यात्मिक ज्ञान के प्रचार के लिए सत्र या मठ तथा नामघर जैसे प्रार्थना गृह की स्थापना को बढ़ावा दिया। इस क्षेत्र में ये संस्थाएँ और आचार आज भी पनप रहे हैं। शंकर देव की प्रमुख काव्य रचनाओं में कीर्तन घोष भी है। ठीक, अब आ जाइए अगला पॉइंट हमें दिख रहा है, नौवां, धार्मिक परंपराओं के इतिहास का पुनर्निर्माण, है ना। इसे आप देखिए, हमने देखा कि इतिहासकार धार्मिक परंपरा के इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए अनेक स्रोतों का उपयोग करते हैं, जैसे मूर्तिकला, स्थापत्य, धर्मगुरु धर्मगुरुओं से जुड़ी कहानियाँ, दैवी स्वरूप को समझने को उत्सुक स्त्री और पुरुषों द्वारा लिखी गई काव्य रचनाएँ आदि। ठीक, और उसके आगे बढ़ने से पहले इधर एक पॉइंट है, इसे आप पढ़ लें, फिर आगे बढ़ा जाए। सूफी परंपरा के इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए विभिन्न स्रोत, इनको आप पढ़ लें। सूफी खानकाहों के आसपास अनेक ग्रंथों की रचना हुई जिनमें शामिल है।
सूफी विचारों और आचारों पर प्रबंध पुस्तिका कश्फ उल मज महजूब इस विद्या का एक उदाहरण है। यह पुस्तक अली बिन उस्मान उज हुजवीरी मृत्यु 1071 द्वारा लिखी गई। साहित्य इतिहासकारों को यह जानने में मदद करता है कि उपमहाद्वीप के बाहर की परंपराओं ने भारत में सूफी चिंतन को किस तरह प्रभावित किया। मुलफुजात सूफी संतों की बातचीत। मुलफुजात पर एक आरंभिक ग्रंथ फवाई फवाइद अल फुआद है। यह शेख निजामुद्दीन औलिया की बातचीत पर आधारित एक संग्रह है, जिसका संकलन प्रसिद्ध फारसी कवि अमीर हसन सिज सीजजी देहलवी ने किया। स्रोत नौ में इस ग्रंथ से लिया गया है। एक अंश उद्धत है। मूल फुजात का संकलन विभिन्न सूफी सिलसिलों के शेखों की अनुमति से हुआ। इनका उद्देश्य मुख्यतः उप, उपदेशात्मक था। उपमहाद्वीप के अनेक भागों से जिनमें लगभग शामिल है अनेक उदाहरण इस तरह के मिलते हैं। कई शताब्दियों तक इनका संकलन होता रहा। मकतूबात लिखे हुए पत्रों का संकलन, मकतूबात यानी लिखे हुए पत्रों का संकलन। ये वे पत्र थे जो सूफी संतों द्वारा अपने अनुयायियों और सहयोगियों को लिखे गए। इन पत्रों से धार्मिक सत्य के बारे में शेख के अनुभव का वर्णन मिलता है, जिसे वह अन्य लोगों के साथ बांटना चाहते थे। वे इन पत्रों में अपने अनुयायियों के लौकिक आध्यात्मिक जीवन, उनकी आकांक्षाओं और मुश्किलों पर भी टिप्पणी करते थे। विद्वान बहुधा सत्रहवीं शताब्दी के नक्शबंदी सिलसिले के शेख अहमद सरहिंदी, मृत्यु कब हुई है इनकी? 1624 के लिखे मकतूबात ए इनाम इमाम रब्बानी पर चर्चा करते हैं। इस शेख की विचारधारा तुलनात्मक अध्ययन ने वे बादशाह अकबर की उदारवादी और असांप्रदायिक विचारधारा से करते हैं। तजकिरा, अब ये तजकिरा क्या है भाई? ये देखिए तजकिरा ये क्या है? सूफी संतों की जीवनियों का स्मरण है ना। अब इसे आप देख लीजिए। भारत में लिखा पहला सूफी तजकिरा मीर खुर्द किरमानी का सियार उल औलिया है। यह तजकिरा मुख्यतः चिश्ती संतों के बारे में था। सबसे प्रसिद्ध तजकिरा अब्दुल हक मुहाद्दिस देहलवी, इनकी मृत्यु कब हुई है? 1642 का अख, अखबार उल अखयार है, है ना। और तजकीरा के लेखकों का मुख्य उद्देश्य अपने सिलसिले की प्रधानता स्थापित करना और साथ ही अपने आध्यात्मिक वंशावली की महिमा का बखान करना था। तजकीरे के बहुत से वर्णन अद्भुत, अविश्वसनीय, किंतु फिर भी वे इतिहासकारों के लिए महत्वपूर्ण है। सूफी परंपरा के स्वरूप को समझने में सहायक सिद्ध होते हैं। यह याद रखने योग्य है कि प्रत्येक परिपाटी जिसका जिक्र इस अध्याय में हुआ, उससे अनेक साहित्यिक और मौखिक संदेश जुड़े हुए हैं। इनमें कुछ को सुरक्षित किया गया, बहुत सी सूचनाएँ ऐसी भी थी जिनसे संप्रेषण के दौरान संशोधन हो गया, है ना। वह कुछ संदेश ऐसे भी थे जो हमेशा के लिए विस्मृत हो गए। ठीक, आगे आ जाइए। जैसा अब देखिए, जैसा हमने देखा यहाँ पे देखिए, अध्याय एक से चार मूर्तिकला और स्थापत्य कला का हम इस उद्देश्य के लिए तभी इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम उसके संदर्भ को अच्छी तरह समझें, अर्थात इन आकृतियों और इमारतों को बनाने और उसका इस्तेमाल करने वालों के विचारों, आस्थाओं और आचारों की हमें समझ हो, है ना। धार्मिक विश्वासों से संबंधित साहित्यिक परंपराओं के बारे में क्या कहा जा सकता है? यदि हम इस अध्याय में वर्णित स्रोतों पर दृष्टिपात करें तो हम देखेंगे कि इनमें काफ़ी विविधता है और वे कई भाषाओं व शैलियों में लिखे गए हैं, है ना। कुछ स्रोत सरल स्पष्ट भाषा में हैं, जैसा कि बसवन्ना की वचन, जबकि कुछ अन्य अलंकृत फारसी में लिखे गए हैं। मुगल सम्राटों के फरमानों का रूप धारण कर लेते हैं। प्रत्येक किस्म के मूल पाठ को समझने के लिए तरह तरह का कौशल चाहिए, कई भाषाओं की जानकारी, लेकिन इसके अलावा इतिहासकार को प्रत्येक विधि की शैली और शैलियों के सूक्ष्म अंतरों को भी पहचानना पड़ता है, है ना। लगभग सभी परिपाटी, लगभग सभी धार्मिक परिपाटियां आज भी पनप रही हैं। परिपाटी की यह निरंतरता जो है इतिहासकारों के लिए लाभदायक सिद्ध होती हैं, क्योंकि वे सामयिक आचार व्यवहार की तुलना इस परिपाटी से कर सकते हैं। इसका वर्णन साहित्य और पुरानी चित्रकला में मिलता है। आज साथ ही उन परंपरा में आए परिवर्तनों के रूपरेखा में भी तैयार करते हैं। किंतु चूँकि परंपराएं आज भी लोगों के जीवन का हिस्सा हैं, लोगों के लिए यह मानना आसान नहीं होता कि समय के साथ साथ संभवतः इन परिपाटियों को बदलना आया हो, परिपाटियों में बदलाव आया होगा। इतिहासकारों के लिए चुनौती यह है कि इस तथ्य की ओर जागरूक हों कि धार्मिक परंपराएं भी अन्य परंपराओं की तरह परिवर्तनशील हैं। आइए कालरेखा को आप देखिए। भारतीय भारतीय उपमहाद्वीप के कुछ मुख्य धार्मिक शिक्षक, इन्हें आप देख लीजिए। तमिलनाडु में अपार सबंदर सुंदर मूर्ति, समय क्या है? लगभग 500 से 800 ईसा पूर्व के बीच में है। तमिलनाडु में नम लवर, मणिकवचकार, अंडाल, तोंदरा डिपोटी, ये कब से हैं? 800 से 900 ईस्वी के बीच में हैं। पंजाब में अल हुजूरी, दाता गंज बख्श, तमिलनाडु में रामा नुजाचार्य, ये कब से हैं? लगभग एक हज़ार से ग्यारह सौ ईस्वी में हैं, ईस्वी में हैं। और देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ईस्वी, ईसा पूर्व, ईसा से पहले और ईस्वी यानी ईसा के बाद, ये ध्यान दीजिएगा। और कर्नाटक में बसवन्ना, ये कब हैं? 1100 से 1200 ईस्वी के बीच। महाराष्ट्र में ज्ञानदेव, मुक्ताबाई, राजस्थान में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, पंजाब में बहारुद्दीन जकरिया, फरीदुद्दीन गजे शंकर, दिल्ली में कुतुब मीनार बख्तियार काकी का समय क्या है? 1200 से 1300 ईस्वी, ठीक है। और देखिए लाल, कश्मीर में लाल देह, सिंध में लाल शाह कलंदर, दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया, उत्तर प्रदेश में रामानंद, महाराष्ट्र में चोख में किला, बिहार में शराफुद्दीन याहा मनेरी, ये कब से हैं? देखिए 1300 से 1400 ईस्वी में। और देखिए उत्तर प्रदेश में कबीर, रैदास, सूरदास, पंजाब में बाबा गुरु नानक, गुजरात में वल्लभाचार्य, ग्वालियर में अब्दुल्ला सत्तारी, गुजरात में मोहम्मद शाह आलम, गुलबर्गा में मीर सैयद मोहम्मद गेसु दराज, असम में शंकरदेव, महाराष्ट्र में तुकाराम, समय क्या है 1400 से 1500 ईस्वी के बीच। बंगाल में श्री चैतन्य, राजस्थान में मीराबाई, उत्तर प्रदेश में शेख अब्दुल कुद्दस गंगोही, मलिक मोहम्मद जायसी, तुलसीदास का समय क्या है 1500 से 1600 ईस्वी बीच में है। और देखिए हरियाणा के शेख अहमद सरहिंदी, पंजाब में मियाँ मीर का समय क्या है 1600 से 1700 ईस्वी के बीच में है ना। तो भाई ये देखिए आपका कंप्लीट हो गया ये अध्याय। वीडियो बड़ा था, रोक रोक के पढ़िएगा आप लोग आराम से। चलिए तो भाई आपने आज पढ़ा विषय छः, अध्याय छः, Class 12th इतिहास का, और अध्याय का नाम भक्ति सूफी परंपराएं, लगभग आठ, आठवीं से अठारहवीं शताब्दी सदी तक जो हुए हैं, जो संत थे, जो उनकी द्वारा किए गए, जो, जो उन्होंने जो उपदेश दिया है, ये सारी चीज़ें आपने इस वीडियो में जाना, ठीक है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको कमेंट में बताइएगा, कोई प्रश्न होंगे तो पूछिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। वीडियो आपने यार देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपने जो ढेर सारे लाइक कर रहे हैं, जो उत्साह बढ़ा रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। ऐसे ही उत्साह बनाए रखिएगा, लाइक करते रहिएगा, दोस्तों में शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करिए अच्छे से, पूरी मेहनत, पूरी ताकत, पूरी जोश से पढ़ाई करिए, है ना। जो भी करिए पूरी ताकत, पूरी लगन, पूरी मेहनत से करिएगा, है ना।
और उसके बाद सफलता ज़रूर मिलेगी आपको। भगवान आपको जो है जल्द सफलता दिलाएं, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। वीडियो आपने देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।